नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? A very good evening to all of you. दोस्तों आज के इस session के अंदर highway engineering का geometric design वाला जो पोर्शन है वो हम पढ़ने वाले हैं। सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। चलिए सभी सभी को नमस्कार। शुरू करते हैं दोस्तों हमारे आज के session को, और आज के session के अंदर हम बात करने वाले हैं geometric design की। अगर आप अनअकैडमी के ऊपर अभी तक नहीं है तो अनअकैडमी की जो फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं वो आप पढ़ सकते हैं अनअकैडमी ऐप इंस्टॉल करके। उसके बाद एक कोड पूछा जाता है, वो आप यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन। अगर सब्सक्रिप्शन पर भी पढ़ना चाहते हैं तो इसी कोड का यूज कर सकते हैं आप Unacademy subscription, SSC JE state A या फिर अनअकैडमी की कोई भी कैटेगरी के अंदर अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप ये कोड यूज कर सकते हैं। इसके ऊपर आपको टेन परसेंट की जगह अभी ट्वेंटी परसेंट इंस्टेंट ऑफ जो है वो आपको मिलेगा। साथ ही साथ में अनअकैडमी के जो नए सेशंस हैं, नए सब्जेक्ट्स जो हैं वो स्टार्ट होते रहते हैं। ट्वेंटी एट से नया सब्जेक्ट स्टार्ट होगा। जो एजुकेटर्स हैं वो अलग अलग एजुकेटर्स अलग अलग स्ट्रीम के पढ़ा रहे हैं, जैसे civil engineering का हो गया, जीएस का हो गया, या आपका रीजनिंग या जो नॉन टेक वाला पोर्शन है उसके करस्पॉन्डिंग। तो अनअकैडमी की ऐप के ऊपर वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। You can use the code Sandeep double one. दोस्तों बात करते हैं रोड इंजीनियरिंग की। रोड इंजीनियरिंग से स्पेसिफिक हमने पढ़ाई जो है हमारी शुरू की थी। हाँ जी, सभी को नमस्कार, सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग।
ग्लास ऑलरेडी पढ़ चुके हैं दोस्त, और बिल्डिंग मटेरियल्स हमारा खत्म हो गया था। अब उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर हमने शुरू किया था, नेक्स्ट सब्जेक्ट शुरू किया था। ओवरऑल सेशंस की अगर मैं बात करूं तो आज हमारा session नंबर एट है। Session नंबर वन टू सिक्स में बिल्डिंग मटेरियल्स पढ़ा था हमने। सेवेंथ session के अंदर highway engineering स्टार्ट किया था, आज एट्थ session है। तो ये session नंबर जो होते हैं दे डिनोट कि जब ये SSC je 2022 के करस्पॉन्डिंग हमने पढ़ाई करनी शुरू की है तो तब से ये कौन सा session है, तो आप ट्रैक कर पाएंगे कैसे कैसे हमारे सेशंस हुए थे, इन केस अगर आप कोई session मिस कर देते हैं। तो दोस्तों जब भी कोई रोड प्रोजेक्ट हमारे पास आता है तो रोड प्रोजेक्ट के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एम एम आर पी लेबल से आप याद रख सकते हैं, मैप स्टडी करते हैं, रिकॉन्सेंस सर्वे होगा, फिर उसके बाद होगा प्रिलिमिनरी सर्वे, फिर उसके बाद लोकेशन सर्वे। मैप स्टडी के अंदर आप बेसिकली क्या करेंगे, ओवरऑल बेसिक बेसिक मैप के थ्रू जो जानकारियां जुटा सकते हैं उनके बारे में बात करेंगे। फिर उसके बाद आपके पास रिकॉन्सेंस सर्वे आएगा जिसमें मोटे मोटे तौर पर जो मेन मेन जानकारियां होंगी वो जुटाएंगे, जैसे कि मटेरियल कहां से आएगा, लेबर कहां से मिलेगी, कौन कौन से रूट्स जो हैं वो फॉलो किए जा सकते हैं। अगर आप सिटी ए को सिटी बी से या कोई भी ए लोकेशन को बी लोकेशन से अगर आप कनेक्ट कर रहे हैं तो, तो दो तीन बेस्ट पॉसिबल रूट्स जो हैं वो सजेस्ट किए जाएंगे। और उसके टेरेन के बारे में आप बताते हैं कि ये जो रूट्स हैं उनके थ्रू क्या क्या आने वाला है, माउंटेन्स आएंगे नहीं आएंगे, प्लेन रीजन आएगा, रिवर आएंगे, कोई और इंपॉर्टेंट कमर्शियली इंडस्ट्रियली कैसे भी कोई इंपॉर्टेंट आसपास कोई सिटी या कोई प्लेस है उसको भी इसके अंदर बताया जाएगा। फिर उसके बाद रिकॉन्सेंस सर्वे के बाद प्रिलिमिनरी सर्वे होगा जिसके अंदर ये सारी जानकारियां जो अब तक मिली हैं इनके आधार पर एक बेस्ट पॉसिबल रूट जो है वो डिसाइड किया जाएगा। और साथ ही साथ में कुछ और सर्वे जो है वो भी करवाए जाएंगे using the instruments like prismatic compass, plane table, theodolite, ये सब भी वहां पर यूज होगा। तो बेस्ट अलाइनमेंट यहां पर डिसाइड हो जाएगा। जो अलाइनमेंट डिसाइड हो गया उसके बेसिस के ऊपर वहां पर लोकेशन पे जाके सर्वे होगा। अब उस सर्वे के अंदर चाहे आप बात कर लीजिए टेस्टिंग से स्पेसिफिक, चाहे आप उसके अलाइनमेंट्स कैसे जाएगा, उसकी लेवलिंग से रिलेटेड हो, तो वो आगे जाके उस लोकेशन पे, उस अलाइनमेंट पे, उस पाथ के थ्रू जो भी काम होने हैं, जो भी इंजीनियरिंग होनी है, उनसे स्पेसिफिक जो सर्वे है वो लोकेशन सर्वे कहलाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों हमने बात की थी हिस्ट्री ऑफ हाईवे प्लानिंग की। हिस्ट्री ऑफ हाईवे प्लानिंग के अंदर व्हील जो आया था वो मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के अंदर आया था। एसीरियन एम्पायर से हमें सबसे पहला रिकॉर्ड मिलता है जो रोड कंस्ट्रक्शन के ऊपर जो काम हुआ था या रोड जो कंस्ट्रक्ट हुई थी उसका। रोमन रोड्स आई थी दोस्तों। रोमन रोड्स के अंदर क्या होता है, हैवी स्टोन्स जो है उनका इस्तेमाल किया गया, टॉप के ऊपर, बॉटम के ऊपर। ओवरऑल जो थिकनेस थी वो one point two one point two metre से लेके 75 सेंटीमीटर तक थी। उसके बाद ट्रेसगेट कंस्ट्रक्शन आया। ट्रेसगेट ने बोला कि ये 30 सेंटीमीटर के ऑर्डर का भी होगा तो चल जाएगा, तो इन्होंने बड़े स्टोन्स नीचे रखे, छोटे स्टोन्स जो थे वो ऊपर रखे। उसके बाद ट्रेसगेट के बाद में नेक्स्ट आई टेलफोर्ड। तो टेलफोर्ड ने ये बताया कि हैवी स्टोन्स जो है फाउंडेशन के ऊपर रखने की जरूरत आपको यहाँ पर, अ, इन्होंने टेलफोर्ड ने बताया कि हैवी स्टोन्स जो है वो फाउंडेशन के ऊपर आप रखो, एक फर्म फाउंडेशन जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो ये टेलफोर्ड ने बताया। उसके बाद मैकेडम या फिर जॉन मैकेडम आए तो उन्होंने ये चीज बोली कि हैवी स्टोन्स जो है उनकी जरूरत नहीं होती है, आप 25 सेंटीमीटर की लेयर्स के अंदर ब्रोकन स्टोन्स का अगर आप इस्तेमाल करेंगे अच्छे से कॉम्पैक्ट करके तो वो आपको एक ज्यादा अच्छा सरफेस जो है वो प्रोवाइड करेंगे। तो ये मेन मेन बातें इनके बारे में थी। Then came water bound macadam. Water bound macadam के अंदर ब्रोकन स्टोन्स होंगे, स्टोन डस्ट होगी, वाटर होगा, हैवी प्रेशर के साथ इन सबको क्या कर दिया जाएगा, कंसोलिडेट कर दिया जाएगा, तो वाटर बाउंड मैकेडम बन गया। रेनी सीजन के अंदर दिक्कतें होगी वहां पर, रेनी सीजन के अंदर मडी अपीयरेंस आ जाएगा, कीचड़ होगा वहां पर, जो भी व्हील्स चलेंगे तो व्हील्स के चलने के कारण क्या हो जाएगा, उससे चर्निंग ऑफ द स्टोन या फिर स्टोन डस्ट, तो वो फर्दर पार्टिकल्स और छोटे होते जाएंगे और ओवरऑल जो आपकी पेवमेंट है उसकी अपीयरेंस को खराब करेंगे, एक अच्छा आपको वहां पर एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। फिर मॉडर्न रोड्स आ गई। मॉडर्न रोड्स के अंदर जयकार कमेटी फॉर्म हुई 1927 के अंदर। उसके बाद सेंट्रल जो आपका रोड फंड से रिलेटेड रोड फंड जो फॉर्म हुआ 1929 के अंदर, सेंट्रल रोड फंड जो है 1929 के अंदर हो गया। आईआरसी फॉर्म हुई थी 1934 के अंदर। तो ये मेन मेन डेट्स जो है ये आपको याद रखनी है इनसे related. Central road research institute 1950 के अंदर फॉर्म हुआ था। मोटर व्हीकल एक्ट 1939 के अंदर हो गया था। नागपुर रोड कांग्रेस जो है 1943 के अंदर शुरू हुआ और जिसके अंदर टारगेट जो रखा गया था, टारगेट वाज 2 लाख किलोमीटर की रोड बनानी है और डेंसिटी थी हमारी 16 किलोमीटर पर 100 स्क्वायर किलोमीटर। ये आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। बॉम्बे रोड कांग्रेस की अगर हम बात करें तो 1961 में, क्योंकि फर्स्ट 20 ईयर प्लान जो था वो 18 साल में ही पूरा हो गया था, तो इसका जो टारगेट था 1961 वाले का, ये आपके पास था कि नेक्स्ट 20 ईयर्स के अंदर 10 लाख किलोमीटर की रोड बनानी है और अब की बार जो डेंसिटी थी वो 32 किलोमीटर पर 100 स्क्वायर किलोमीटर, इतना टारगेट मानकर चलेंगे। नेक्स्ट लखनऊ रोड कांग्रेस जो है ये आया, इसके अंदर अब रोड की जो लेंथ थी वो 12 लाख किलोमीटर कर दी गई और 82 किलोमीटर पर 100 स्क्वायर किलोमीटर टारगेट रखा गया डेंसिटी का। तो रोड प्लान्स के बारे में ये आपसे क्वेश्चन पूछते हैं। नागपुर क्लासिफिकेशन के according national highway, state highway, major district, other district, village road, पांच तरीके से नागपुर क्लासिफिकेशन था। और मॉडर्न लखनऊ क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो उसके अकॉर्डिंग एक्सप्रेसवेज, नेशनल हाईवे ये आएंगे प्राइमरी रोड्स की कैटेगरी के अंदर। सेकेंडरी रोड्स की कैटेगरी के अंदर दोस्तों state highway, major district roads आएंगी। टर्शरी के अंदर अदर डिस्ट्रिक्ट रोड्स या फिर विलेज रोड्स जो हैं ये इसके अंदर आएंगी। तो as per modern Lucknow classification following comes under secondary roads. तो फिर चार ऑप्शन या फिर आपको ऐसे ऑप्शन दे रखे होंगे जिसमें से स्टेट हाईवे या मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आपको चूज करना होगा। तो ये क्लासिफिकेशन जो है ये आपको याद रहना चाहिए। आगे अगर हम बढ़ें तो आता है geometric design of highways. अब geometric design of highways की जरूरत क्यों पड़ी हमें, यहां से हम शुरू करते हैं।
देखिए geometric design of highway के अंदर अगर हम बात करें तो geometric design करना है हमें। अगर आप एक हाईवे के ऊपर चले जाएंगे तो आप क्या-क्या फीचर्स देखेंगे और उन्हें आपको कैसे डिजाइन करना है। ओवरऑल आपका मोटिव क्या होगा, एक स्मूथ जर्नी प्रोवाइड करना जिसके अंदर जर्नी टाइम जो है वो मिनिमम हो, कंफर्टेबल जर्नी हो और सबसे इंपॉर्टेंट अबव ऑल कि सेफ जर्नी हो। पैसेंजर की या व्हीकल की दोनों की सेफ्टी जो है वो हम इंश्योर करते हुए ऐसा डिजाइन हम करेंगे। तो वो कौन-कौन से फीचर्स हैं जो अगर आप एक हाईवे के ऊपर आप चले जाएं जो हमें डिजाइन करने होंगे। जैसे कि अब फीचर्स के अंदर हमें क्या डिजाइन करना होता है, एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिए, अगर आप हाईवे के स्पेस को यूज कर रहे हैं, हाईवे के क्रॉस सेक्शन को अगर आप यूज कर रहे हैं, तो उस क्रॉस सेक्शन के अंदर आपके पास सबसे पहले आ जाते हैं पेवमेंट के ऊपर। पेवमेंट की विड्थ कितनी होनी चाहिए, लेन्स कितनी होनी चाहिए। अब ये सब कैसे डिसाइड होगा, तो सबसे पहले आ जाएगा एक डिजाइन व्हीकल, कि व्हीकल के अकॉर्डिंग डिसाइड करेंगे ना कि ऐसा व्हीकल अगर रोड के ऊपर चलेगा तो उसे कितनी विड्थ की जरूरत पड़ेगी, उस व्हीकल की हाइट क्या हो सकती है, उस व्हीकल की लेंथ क्या हो सकती है। तो ये सारे डायमेंशंस आ जाएंगे। तो सबसे पहले एक व्हीकल डिफाइन करेंगे हम। तभी तो ऐसा होता है ना कि जो आप व्हीकल्स खरीदते हैं उनके डायमेंशन जो होते हैं वो फिक्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि जो मर्जी अपने मन से कुछ भी व्हीकल अगर आप बना लें और रोड के ऊपर ले आए तो वो अलाउड नहीं होता है। तो व्हीकल्स के डायमेंशन जो है वो रिस्ट्रिक्टेड होते हैं कि इससे बियॉन्ड वो डायमेंशन इस पर्टिकुलर साइज से ज्यादा आप नहीं ले जा, ले जा सकते हैं। क्यों नहीं ले जा सकते? क्योंकि उस डिजाइन व्हीकल के करस्पॉन्डिंग ही तो सारे रोड का डिजाइन हम करेंगे। और अगर ऐसा व्हीकल रोड के ऊपर चलेगा जो हमारे डिजाइन पैरामीटर्स के अंदर आ ही नहीं रहा है तो वो खुद के लिए भी और दूसरों के लिए खतरा बन जाएगा। तो इसीलिए हम जब भी हाईवे का डिजाइन करते हैं तो सबसे पहले एक डिजाइन व्हीकल जो है वो कंसीडर करते हैं। तभी तो आप देखते हैं जब भी अगर आप मॉडिफाइड व्हीकल्स लेकर अगर रोड के ऊपर उतरेंगे, अगर आपके पास आरटीओ से प्रॉपर अप्रूवल नहीं है उस चीज का, जो भी मॉडिफिकेशन आपने अपने व्हीकल के अंदर करवाया है, एक्सेस वाला मॉडिफिकेशन, जैसे कुछ लोग व्हीकल के जो व्हील के रिम होते हैं वो बड़े-बड़े डलवा, डलवा लेते हैं, व्हीकल की बॉडी से वो बाहर निकल रहे होते हैं, तो इसके ऊपर डेफिनेटली चालान किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि जो स्पेसिफाइड विड्थ थी व्हीकल की, उस विड्थ को आप एक्सीड कर रहे हैं उन मॉडिफिकेशंस के थ्रू। तो सेफ्टी के लिए कहीं ना कहीं वो दूसरों की और खुद की सेफ्टी के ऊपर वो एक क्वेश्चन बन जाता है। तो geometric design of highway की बात कर रहे हैं। Geometric design of highway के अंदर सबसे पहले हमने एक डिजाइन व्हीकल मानेंगे कि इस डिजाइन व्हीकल की या फिर जो भी डिजाइन व्हीकल्स हमारे होंगे इनके मैक्सिमम डायमेंशन इतने हो सकते हैं, तो उस प्रकार के व्हीकल को भी हम सेफली इस रोड के ऊपर लेके जा पाए। फिर एक डिजाइन स्पीड बताएंगे कि हाँ इस हाईवे के लिए हम मान कर चल रहे हैं कि डिजाइन स्पीड जो है वो 100 किलोमीटर पर आवर है। तो अगर हम ये design speed 100 kilometre per hour बोल रहे हैं तो इसका मतलब हमें इंश्योर करना होगा कि जो 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जो व्हीकल चल रहा होगा वो सेफली चल पाए। अब सेफली चल पाए इसका मतलब क्या है? सेफली चल पाए इसका मतलब एट ऑल टाइम्स। अब आप एक ऐसी रोड इमेजिन करिए जिस रोड के ऊपर एकदम से कोई शार्प टर्न आ गया, आपको आगे दिख ही नहीं पा रहा है कि आपका व्हीकल यहां जा रहा था, आपको दिख ही नहीं पा रहा है कि यहां से भी कोई व्हीकल आ रहा है, तो ये एक बैड डिजाइन आ जाता है। ये भी क्या हो गया, साइट डिस्टेंस प्रॉपर नहीं है। आप जिस स्पीड से जा रहे थे तो पहली चीज तो ये हो जाएगी कि इस कर्व के ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बहुत ज्यादा लग सकता है, तो आपका व्हीकल पलट सकता है यहां पर, या स्किड करता हुआ साइडवेज निकल सकता है, रोड से ऑफ ट्रैक हो सकता है वो व्हीकल। तो ये सारे प्रॉब्लम्स आ जाएंगे। तो हमें इन सब चीजों का ध्यान रखना है कि जो स्पीड हम बता रहे हैं, जो व्हीकल के डायमेंशंस हम कंसीडर कर रहे हैं, उन सबको ध्यान में रखते हुए व्हीकल जो है इस स्पीड के ऊपर भी वो सेफली इस हाईवे के ऊपर थ्रू आउट चल पाए। तो कुछ फैक्टर्स ऐसे हमें ध्यान में रखने होंगे, जैसे साइट डिस्टेंस से स्पेसिफिक हो गए, स्पेस अवेलेबिलिटी से रिलेटेड हो गए कि आप हाईवे के ऊपर, अब ऐसा थोड़ी है कि व्हीकल अगर एक बार निकल लिया तो वो चलता ही रहेगा, जरूरत पड़ सकती है कहीं ना कहीं व्हीकल को रोकने की भी, उसके लिए आपने क्या प्रोविजन किया है। फ्यूचर में अगर हाईवे को आपको एक्सपेंड करना है, उसकी विड्थ और इंक्रीज करनी है, नंबर ऑफ लेन्स और इंक्रीज करने हैं, उसके लिए आपने क्या प्रोविजन किया है। तो ये सारे फैक्टर्स आ जाते हैं। टर्न के ऊपर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर जाता है कि जब हम एक हाईवे पे जा रहे होते हैं और टर्न जब आता है तो तेज स्पीड पर होते हुए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगती है बाहर की ओर, और वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो होती है वो एम वी स्क्वायर बार आर के बराबर होती है। तो जितनी ज्यादा वेलोसिटी उतने ही ज्यादा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो वेलोसिटी के स्क्वायर के साथ चल रहा है, तो उतना ही ज्यादा वो लगेगा। तो कर्व को कैसे डिजाइन करेंगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को कैसे काउंटरेक्ट करना है, ट्रांजिशन कर्व्स क्या होंगे। अब आप हाईवे पे जा रहे हैं तो कुछ एग्जांपल्स हो गए, जैसे आपके सामने कोई ऑब्स्टेकल जो है वो कम से कम कितना डिस्टेंस आपके पास अवेलेबल हो, दिखता रहे कि अगर कोई रास्ते में रुकावट आए तो आप अपने व्हीकल को रोक पाए। जो डिजाइन स्पीड, आपने तो बोर्ड लगा दिए कि जी इस हाईवे के ऊपर परमिसिबल स्पीड है 100 किलोमीटर पर आवर, चलाइए आराम से 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। अब व्हीकल तो चला रहा है, उसकी कोई गलती नहीं है ना, वो 100 किलोमीटर पर आवर पे चला रहा है और आपने जाके एकदम से कोई शार्प टर्न दे दिया, आपने जाकर कोई इंटरसेक्शन प्रोवाइड कर दिया, यहां पर कोई एक और रोड भी यहां से इंटरसेक्ट कर रही थी, यहां पे आपने कोई प्रोविजन नहीं दिया, ओवरब्रिज या अंडरपास नहीं बनाया, या कोई ट्रैफिक सिग्नल्स जो है वो आपने नहीं दिए, कोई साइन बोर्ड नहीं दिए इस व्हीकल को कि आगे जाके इंटरसेक्शन आने वाला है, स्पीड को रिड्यूस करो, या कोई वार्निंग साइन आपने नहीं दिए, तो ऐसे केस में इसकी सेफ्टी पे बात आ जाएगी, तो वो नहीं करना। ये सारे डिजाइन फीचर्स हमें देखने होंगे। ये एक एग्जाम्पल हो गया इस चीज का। फिर नेक्स्ट एग्जांपल इसी के अंदर आ जाता है, इंटरसेक्शन आ जाएगा, तो इंटरसेक्शन के अंदर हमें कैसे ओवरऑल डिजाइन जो है वो हमारा करना है। हालांकि वो ट्रैफिक इंजीनियरिंग का पोर्शन आ जाएगा कि ट्रैफिक को कैसे हमें रेगुलेट करना है। फिलहाल सिर्फ हाईवे का geometric design जो है उसकी बात कर रहे हैं। तो साइट डिस्टेंस considerations बोलते हैं इनको, कि अगर आपको रास्ते में मान लीजिए कोई इंसान रोड को क्रॉस कर रहा था, तो जब ये रोड को क्रॉस करेगा तो आपके पास एट ऑल टाइम्स इतना डिस्टेंस रहना चाहिए कि इस व्हीकल को ये सेफली रोक पाए। तो ब्रेकिंग के लिए टाइम मिल जाए, सोचने के लिए टाइम मिल जाए कि हाँ ब्रेक लगाना है, लेफ्ट राइट टर्न लेना है, क्या एक्शन लेना है, तो वो टाइम और ब्रेकिंग का टाइम दोनों मिल जाए हमें। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आप किसी रोड के ऊपर चल रहे थे, अब आप 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड आप अपनी जगह सही हैं, अगर डिजाइन स्पीड इतनी है तो इतने पे चल सकते हैं आप।
अब बोला यह गया कि आपसे आगे कोई स्लो मूविंग व्हीकल चल रहा था जो धीरे चल रहा है। अब ऐसा तो नहीं कर सकते ना, अब ये स्लो मूविंग व्हीकल मान लीजिए 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है, तो इसके पीछे पीछे थोड़े ना चलते रहेंगे, हमें ओवरटेक करना होगा इसे। तो क्या प्रोविजंस अडॉप्ट किए जाएं कि इस पूरे हाईवे के स्ट्रेच पे एट ऑल टाइम्स इतना डिस्टेंस तो हमेशा अवेलेबल रहे, कुछ सर्टेन डिस्टेंस जिसे ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस बोलते हैं, वो ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस हमेशा अवेलेबल रहे कि हम अपनी लेन चेंज करके फिर उसके बाद इसको ओवरटेक करके फिर से अपनी लेन में चले जाएं, सच that सामने से भी अगर कोई व्हीकल आ रहा हो तो जितने टाइम में हमने अपनी लेन चेंज किया, ओवरटेक किया है, वापस अपनी लेन में आए हैं, उतने टाइम में ये जितने डिस्टेंस ट्रेवल करके आ जाए तो कोलिजन ना हो, ये कोलिजन प्रिवेंट हो जाए। तो वो डिस्टेंस हमेशा ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस। आप कभी टर्न के ऊपर जाते हैं, अगर मान लीजिए हाईवे पे कोई ऐसे टर्न आ रहा हो, एक व्हीकल आपके आगे जा रहा था, आप यहां जा रहे थे, क्या आप ऐसी कोशिश करते हैं क्या कि मैं यहां से ओवरटेक कर लूं? हमेशा दिमाग में एक फैक्टर रहता ही है कि यार यहां से कोई व्हीकल अगर आ गया, यहां से कोई व्हीकल अगर आ गया तो क्या होगा, मतलब मुझे एकदम से यहां आके ही दिखेगा, अभी तो विजिबिलिटी है नहीं, ये दिख नहीं रहा इधर वाला व्हीकल, तो अगर मैं ओवरटेक करूंगा और यहां जाऊंगा तो पता लगे एकदम से इधर से कोई व्हीकल ना आ जाए। तो हम नहीं करते हैं वो, क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि साइट डिस्टेंस अवेलेबल नहीं है। तो एक अच्छा हाईवे प्रोजेक्ट अगर बनाया जाएगा तो उस, उस हाईवे प्रोजेक्ट के अंदर ये इंश्योर किया जाएगा कि एट ऑल टाइम्स अगर आप ओवरटेकिंग परमिट कर रहे हैं कि ओवरटेक कर सकते हैं आप, तो उस केस में ऐसा डिजाइन होना चाहिए कि इतनी विजिबिलिटी हमेशा मेंटेन्ड रहे कि जब आप ओवरटेकिंग का ऑपरेशन कर रहे थे तो सामने वाला व्हीकल भी आ जाए, आप भी ओवरटेक के अपनी लेन में चले जाएं, तो इतना डिस्टेंस हमेशा विजिबल रहना चाहिए, तो आप कॉन्फिडेंटली ओवरटेक कर पाएंगे। नेक्स्ट टाइप के और क्या क्या पॉसिबल एग्जांपल्स हो सकते हैं जो हम यहां पर geometric design के अंदर डिस्कस करेंगे। जब आप इंटरसेक्शन के ऊपर आप जाते हैं, इंटरसेक्शन पे अगर यहां से मान लीजिए कोई बिल्डिंग आ गई, तो सेम सिनेरियो कि आप यहां से अगर इसको क्रॉस कर रहे हैं तो आपको यहां से आने वाला व्हीकल दिखे या नहीं दिखे, ये ज्यादा जरूरी हो जाएगा। तो सफिशिएंट साइट डिस्टेंस जो है वो हमेशा अवेलेबल रहना चाहिए कि जब आपका व्हीकल इंटरसेक्शन में एंटर करेगा, जब आपका व्हीकल, एक व्हीकल यहां से आ रहा था, एक व्हीकल यहां से आ रहा था, तो ये व्हीकल यहां से आके रोक पाए अपने व्हीकल को। वर्स्ट टू वर्स्ट सिनेरियो यही हो सकता है ना कि जब दो व्हीकल एक राइट एंगल इंटरसेक्शन के ऊपर क्रॉस कर रहे हैं तो वर्स्ट टू वर्स्ट ये होगा कि ये भी रुक जाए, ये भी रुक जाए, ताकि कोलिजन अवॉइड हो जाए। एक चांस तो ये है कि ये थोड़ा धीरे हो जाएगा, ये तेज हो जाएगा, निकल जाएंगे एक दूसरे को क्रॉस करके, या ये तेज हो जाएगा, ये धीरे हो जाएगा, जैसे भी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बनती है उनसे हो जाता है। लेकिन अगर डिलेमा या कंफ्यूजन बनती है तो वर्स्ट सिनेरियो के अंदर ये दोनों रुक पाए, तो इतनी तो कम से कम विजिबिलिटी हो कि ये इसको यहां से दिख पाएगा और ये दोनों समझ जाएं अगर कि रोक लेना ही बेहतर है, फिर उसके बाद आगे मूव कर लेंगे। तो ये कितना साइट डिस्टेंस कम से कम होना चाहिए, या यूं कहिए कि ऑब्स्ट्रक्शन या बिल्डिंग्स जो हैं वो कितनी दूर इन रोड की एजेस से रखी जाए ताकि ऐसा हो पाए, ये सफिशिएंट विजिबिलिटी बन पाए। तो ये कुछ एग्जांपल्स आ जाते हैं। ये सारी बातें हम किसके कर रहे हैं, साइट डिस्टेंस के कर रहे हैं।
साइड डिस्टेंसेस के बाद में क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स आ जाते हैं कि एक हाईवे जो चल रहा था, अब इमेजिन करिए एक हाईवे है, उस हाईवे का क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शन का मतलब एक बहुत ही बड़ा चाकू लीजिए और हाईवे को काट दीजिए बीच में से, ठीक है, हाईवे को काट दीजिए। जैसे ये वाला रोड जा रहा था, इसको ऐसे कट लगा दो इसके ऊपर एक। अब जब इसके ऊपर ऐसे कट लगा दिया आपने, तो अब इस क्रॉस सेक्शन को देखना है आपको, क्या क्या दिखेगा, क्या क्या एलिमेंट्स दिखेंगे, तो वो क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स कहलाते हैं। और नेक्स्ट क्या होंगे, क्रॉस सेक्शन एलिमेंट्स हो सकते हैं, साइड डिस्टेंस वाले एलिमेंट्स हो सकते हैं। आप कर्व के ऊपर जाते हैं तो वहां पे आ जाएंगे, आप कर्व के ऊपर अगर जाएंगे तो कर्व के ऊपर वहां पे आएंगी, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगी व्हीकल के ऊपर, तो उस केस में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को काउंटरएक्ट करने के लिए ये जो outer edge of the road होती है ना, इसको लिफ्ट करेंगे या Super elevation प्रोवाइड करते हैं। हमारा व्हीकल अगर कर्व के ऊपर जा रहा होता है तो उसकी होती है ऑफ ट्रैकिंग। व्हीकल का ये आउटर फ्रंट व्हील जो होता है, ये क्योंकि यहाँ पर स्टीयरिंग कर देते हैं, हम इसको घुमा देते हैं, टर्न देते हैं, डायरेक्शन चेंज कर रहे हैं, तो ये आउटर वाला जो है ये ज्यादा रेडियस ऑक्यूपाई कर रहा है या ज्यादा दूर तक जा रहा है, तो ये इस रोड से नीचे ना उतर जाए, इसीलिए कर्व के ऊपर पेवमेंट को और चौड़ा कर दिया जाता है, एक्स्ट्रा वाइडनिंग प्रोवाइड कर दी जाती है। तो ये करते हैं। नेक्स्ट टाइप की प्रॉब्लम्स और क्या आ सकती है हाईवे के ऊपर अगर हम जा रहे होते हैं। अगर कहीं पर जगह ऐसी है, टोपोग्राफी ऐसी है कि इस तरीके के ग्रेडियंट्स आ रहे हैं, अब पॉसिबल नहीं हो पाता है हमेशा कि अगर इस तरीके के ग्रेडियंट्स आए तो आप यहां से ये पूरा का पूरा कट ही कर दो, फिर उसके बाद नीचे से रोड बनाओ, या फिर पीछे से जो रोड लेके आ रहे थे उसके अंदर फिलिंग करके यहाँ पे मिट्टी भर के फिर इसको एकदम लेवल कर लो, पॉसिबल नहीं होता है, बहुत ही ज्यादा अननेसेसरी कॉस्टिंग हो जाती है वो। तो ऐसे केस में जब आप हाईवे कर्व्स के ऊपर बना रहे हैं, और कर्व्स ये कौन से हो जाएंगे, वर्टिकल कर्व्स हैं, तो वर्टिकल कर्व्स जहां पर आते हैं तो वहां पे भी आपको ये चीज इंश्योर करनी होगी ना कि यहां से जो व्हीकल आ रहा है और इस तरफ से जो व्हीकल आ रहा है, तो एट ऑल टाइम्स इतना विजिबल डिस्टेंस तो कम से कम रहे कि ये इसको दिख जाए, ये इसको दिख जाए, ताकि कोलिजन ना हो। अगर वर्स्ट सिनेरियो के अंदर रोकना पड़ जाए व्हीकल्स को तो वो रोक तो पाए, तो वो मिनिमम साइट डिस्टेंस अवेलेबल रहना चाहिए ऐसे केसेस के अंदर भी। तो इन कर्व्स को बोलते हैं Summit curve. तो Summit curve के अंदर क्या होगा वो हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट टाइप के कर्व आ जाते हैं valley curve. Valley curve में अगर हम बात करें तो valley curve में अगर कोई व्हीकल यहां से आ रहा था, एक व्हीकल यहां से आ रहा था, अगर ऐसा कोई कर्व कहीं पर बनता है तो विजिबिलिटी के दिन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिन के अंदर तो क्लियरली ये कितनी ही दूर हो जाए ये व्हीकल दिख ही जाएगा कि सामने से कोई व्हीकल आ रहा है। लेकिन रात में प्रॉब्लम हो जाएगी, रात में नहीं देख पाएंगे। तो रात में कम से कम कितना हेडलाइट डिस्टेंस हो कि हेडलाइट का जो अगर फोकस पड़ेगा तो वो फोकस ऐसे थोड़ी ना है कि सब जगह आप एकदम प्रकाश कर देंगे पूरे जगत में, वो एक पर्टिकुलर डिस्टेंस ही होगा ना, और ये डिस्टेंस वो लाइट जानी चाहिए कम से कम इतने डिस्टेंस तक। आप रात को अगर ड्राइव कर रहे हैं तो आपके दिमाग में एक चीज होगी ना कि मेरी जो लाइट है वो इतनी दूर तक तो कम से कम जाए कि मुझे कोई भी अगर ऑब्स्टेकल दिखे रोड के बीच में तो मैं अपना व्हीकल रोक पाऊं उतने डिस्टेंस के अंदर। तो वो डिस्टेंस जो है वो आपके पास वो कैसे कैलकुलेट करेंगे ये है। जब आप किसी valley curve के अंदर से जा रहे होते हैं तो ये इंश्योर करेंगे ना, जैसे आपके घर का रैंप होता है, आपके घर का जो रैंप होता है, अगर अपने घर के अंदर रैंप मतलब जो मेन डोर के बाहर, घर के मेन गेट के बाहर होता है घर में जिससे आप गाड़ी चढ़ाते हैं, अगर आप तेज स्पीड से लेके आएंगे तो आपके व्हील, आपकी गाड़ी के जो फ्रंट व्हील्स हैं ना वो एकदम से इस रैंप के टकराएंगे, यहाँ पर रैंप पे टकराएंगे तो उससे क्या होगा, सस्पेंशन या जो शॉक एब्जॉर्बर्स होते हैं आपके व्हीकल के वो एकदम से पूरे के पूरे कंप्रेस हो जाएंगे, एकदम से झटका महसूस होगा, आपके व्हीकल को भी लॉस है उस चीज से, उससे भी डैमेज है और आपको डिस्कम्फर्ट होगा। सेम सिचुएशन यहां पे होती है कि एकदम से जब valley curve के अंदर व्हीकल आएगा तो उसको डिस्कम्फर्ट ना हो ऐसी सिचुएशन के अंदर, तो इस कर्व को कैसे डिजाइन किया जाए इसकी बात करते हैं। ये valley curve जो है इसकी लेंथ क्या होनी चाहिए, Summit curve कैसे प्रोवाइड करेंगे, तो ओवरऑल ये सारी चीजें जो है हम इसमें पढ़ने वाले हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब एक एक करके शुरू करते हैं। So main components of geometric design, जिसके अंदर आते हैं हाईवे का अलाइनमेंट कैसा होगा, रोड के क्लासिफिकेशंस, तो हाईवे का अलाइनमेंट और रोड किस टाइप की हम बना रहे हैं, सबसे मेन बात तो ये आ जाती है जो उसके geometric design को इंपैक्ट करने वाली है। पेवमेंट सरफेस कैरेक्टरिस्टिक, पेवमेंट आप किस तरीके का बनाना चाह रहे हैं, कंक्रीट वाला बना, बना रहे हैं, बिटुमिन वाला बना रहे हैं, कौन सा बना रहे हैं। नेक्स्ट बात आती है क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स। क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स के अंदर रोड की जो विड्थ हो गई, पेवमेंट्स जो लेन्स हैं अलग अलग उनकी विड्थ हो गई, कैम्बर क्या होता है, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। साइड डिस्टेंस जो हमने बोला कि अगर आपको कोई ऑब्स्टेकल दिख जाए तो कितनी दूरी तक कम से कम दिख जाए कि आप अपना व्हीकल रोक पाए। ओवरटेक करना है तो कितना होगा, इंटरसेक्शन के ऊपर आएगा तो कितना होगा, हेडलाइट डिस्टेंस कम से कम कितना होना चाहिए व्हीकल को रात को अगर आप ऑपरेट कर रहे हैं तो उस केस में कितनी विजिबिलिटी मिनिमम आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। Horizontal alignment के अंदर जैसे कि Super elevation प्रोवाइड करते हैं, Transition Curve प्रोवाइड करते हैं, ये सब क्या होता है टॉपिक के अंदर ही बात करेंगे। Vertical alignment, जब भी आप ऐसे कर्व्स के ऊपर जा रहे थे, चाहे Summit curve पर जा रहे थे चाहे valley curve के ऊपर जा रहे थे, तो इनकी बात करेंगे, ये vertical alignments में आ जाते हैं। जब आप ग्रेडियंट्स पर चल रहे हैं, चढ़ाई या ढलान के ऊपर आप जा रहे हैं। Horizontal alignment के अंदर जब आप लेफ्ट राइट टर्न कर रहे हैं, कर्व के ऊपर अगर आप टर्न कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें आती हैं। साइड डिस्टेंस वालों में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो सबसे पहले फैक्टर पे आते हैं, शुरू करते हैं दोबारा से। Main components of geometric design, आप ये कह लीजिए geometric design में अगर ये ये लाइंस आपको याद हैं, geometric design में अगर आपको याद है रोड क्लासिफिकेशन या हाईवे अलाइनमेंट या बेसिक फीचर्स, Pavement surface characteristics, cross section element, sight distance, horizontal alignment, vertical alignment. तो इतने में आपको हाईवे का जो geometric design है वो अच्छे से याद रहने लग जाएगा। टाइप ऑफ रोड्स पे बात करते हैं। सबसे पहले फैक्टर जो कि इंपैक्ट करेंगे वो है टाइप ऑफ रोड। अब टाइप ऑफ रोड में नेशनल हाईवे हो सकता है जो अलग अलग स्टेट्स को ज्वाइन करेगा। एक्सप्रेस वेज आ जाते हैं जो और ज्यादा फैसिलिटीज प्रोवाइड कर देते हैं और ज्यादा स्पीड जो है वो हमें प्रोवाइड कर देते हैं 120 किलोमीटर पर आवर तक। हमारे व्हीकल्स के अंदर भी लगा होता है ना, अगर जो भी जितने भी नए व्हीकल्स आते हैं उनके अंदर आप स्पीड अगर 120 किलोमीटर पर आवर से एक्सीड करेंगे तो उनमें कंटिन्यूअस सेफ्टी बीप जो है वो बजने शुरू हो जाती है कि इतना अनसेफ है उससे ऊपर जाना। स्टेट हाईवेज की अगर हम बात करें तो वो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स को ज्वाइन करते हैं। मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड किसी जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर कनेक्ट कर रही है, मेन मेन जो पॉपुलेशन वाले एरियाज हैं उनको। Other district road rural areas को किसी मार्केट प्लेस से जो ज्वाइन करती हैं वो अदर डिस्ट्रिक्ट रोड्स में आ जाती हैं। अलग अलग गाँवों को कनेक्ट करने वाली रोड्स जो हैं वो विलेज रोड के अंदर आ जाती हैं। नेक्स्ट अर्बन रोड्स आती हैं। अर्बन रोड के अंदर अब किसी अर्बन एरिया से कोई आसपास से किसी शहर के पास से अगर कोई एक्सप्रेस वे जा रहा है तो वो अर्बन रोड्स के अंदर आ सकता है। आर्टीरियल रोड मेन जो शहर के अंदर मेन क्राउडेड या पॉपुलेटेड जो सड़कें होती हैं, मार्केट के अंदर से कोई जा रही है जो, तो वो आर्टीरियल रोड्स कहलाती हैं। सब आर्टीरियल उन्हीं को कनेक्ट करने वाली, उन रोड्स तक लाने वाले जो ट्रैफिक को लेके आ रही हैं वो सब आर्टीरियल रोड्स आ जाएंगी। कलेक्टर रोड्स वेरियस अलग अलग रोड्स का जो ट्रैफिक है वो लेके आ रही हैं। लोकल स्ट्रीट्स तो गलियां वहां की हो जाएंगी। टाइप ऑफ व्हीकल पे आते हैं, यहां से थोड़ा ध्यान देना शुरू कर दीजिएगा। टाइप ऑफ व्हीकल मतलब एक ऐसा व्हीकल मानना पड़ेगा जिसे डिजाइन व्हीकल का नाम देंगे और हमारा हाईवे का डिजाइन जो है वो उसके करस्पॉन्डिंग करेंगे। दो प्रकार के व्हीकल होते हैं। पहला व्हीकल जो हम पर्सनल व्हीकल यूज करते हैं, आप अपनी कार यूज कर रहे हैं, बाइक यूज कर रहे हैं। दूसरे प्रकार का व्हीकल होता है जो कमर्शियल व्हीकल्स होते हैं या ट्रांसपोर्ट व्हीकल होते हैं। तो जो अगर हमने एक बड़े व्हीकल के लिए डिजाइन कर दिया कि बड़े व्हीकल के लिए वो रोड सेफ है या उसका डिजाइन सेफ है, तो छोटे व्हीकल्स के लिए तो कहीं पे कोई प्रॉब्लम ही नहीं आने वाली है। तो हम कमर्शियल व्हीकल्स जो होते हैं उनको कंसीडर कर लेते हैं डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि कमर्शियल व्हीकल्स जो होंगे उनका लोड भी ज्यादा होगा उनके ऊपर और उनके डायमेंशंस भी ज्यादा होंगे, तो उन्हें सेफ करवा देंगे तो जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं या पर्सनल वाले हैं वो अपने आप ही सेफ हो जाएंगे। Width of non transport vehicle 2.5 metre consider की जाती है। ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स जो होते हैं आपके उनकी 2.7। हाइट जो होती है डबल डेकर बस, या थोड़ी और जानकारियां डिटेल्ड में अगर आपको चाहिए। अब क्या ये टेबल याद करना है? ये टेबल याद कर सकते हैं तो कर लीजिएगा, अदरवाइज रीड जरूर कर लेना, क्योंकि रिसेंट 2-3 सालों में जैसे आरआरबी के अंदर पूछा था, एसएससी के अंदर पूछा था, तो इनसे रिलेटेड कहीं ना कहीं क्वेश्चन बन जाता है, पूछ लेता है आपसे। जैसे डबल डेकर बस जो है तो उसकी हाइट कितनी होती है, तो उसकी हाइट ये कंसीडर की जाएगी 4.75 मीटर।
एक बार नजर मारिए सबके ऊपर। Motor vehicle other than transport having not more than two axle. Axle क्या होता है? दो व्हील्स की जो असेंबली होती है उसको एक्सेल बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? एक्सेल बोलते हैं। जैसे हमारी कार के अंदर दो एक्सेल होते हैं, एक फ्रंट में एक पीछे, और दोनों एक्सेल के ऊपर दोनों तरफ एक एक व्हील जो है वो लगे हुए होते हैं। ट्रक्स के अंदर अगर हम देखते हैं तो ट्रक्स के अंदर किस तरीके के एक्सेल लगे हुए होते हैं? कुछ ऐसे जो रियर वाले व्हील्स होते हैं, तो एक एक एक्सेल के ऊपर दो दो व्हील्स लगे हुए होते हैं। तो इसके बारे में पेवमेंट डिजाइन के अंदर बात करेंगे किस टाइप के एक्सेल्स होते हैं और उनका क्या रोल है या हम डिजाइन कैसे करेंगे, वो पेवमेंट डिजाइन के अंदर आता है। फिलहाल मेन मेन जो डेटा है उसके बारे में देखना है। Motor vehicle other than transport having not more than two axle, दो एक्सेल से ज्यादा नहीं हो तो उसकी जो आपकी लेंथ है 9.5 metre. Transport vehicle with rigid frame with two और मोर एक्सेल, दो से ज्यादा अगर एक्सेल है। रिजिड फ्रेम का मतलब होता है जैसे कुछ व्हीकल्स ऐसे होते हैं जो जिनका फ्रेम मूव कर सकता है, जैसे ट्रक होते हैं जो मल्टी एक्सेल वाले ट्रक होते हैं, तो उनका फ्रंट वाला पोर्शन अलग होता है, रियर वाला पोर्शन जो है वो अलग होता है, तो वो बीच में से दो पोर्शन उसके डिवाइड हो सकते हैं ऐसे, फिर उसके बाद ये नेक्स्ट वाला। तो ये रिजिड वाला नहीं है। रिजिड की अगर हम बात करें तो रिजिड एक्सेल है, एक सिंगल पूरी बॉडी उसकी है। Articulated vehicle with more than two axle, इनकी अगर हम बात करेंगे मल्टी, मल्टीपल एक्सेल वालों की अगर हम बात करेंगे तो वो आ जाते हैं 16 मीटर। ट्रक ट्रेलर या फिर ट्रैक्टर की बात करें या उनके कॉम्बिनेशंस की बात करें तो 18 मीटर मैक्सिमम लेंथ उसकी हो सकती है। विड्थ की बात करें 2.5, 2.7 ऑलरेडी देख चुके। Double decker buses 4.75, others for normal application 3.8 metre. और आईएसओ कंटेनर्स जो जैसे ट्रेन के अंदर देखे होंगे आपने, जो आईएसओ कंटेनर जाते हैं जिनके अंदर सामान जाता है, सिमिलरली अगर आप रोड के ऊपर उनका इस्तेमाल कर रहे हैं, ट्रक के ऊपर उन कंटेनर्स को लेके जा रहे हैं, तो उनके लिए 4.2 मीटर रहता है। एक बार रीड करना है बस इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। टोपोग्राफी क्या होती है? टोपोग्राफी का मतलब किसी एरिया के आप मेन फीचर्स जो हैं उनको बता रहे हैं, चाहे वो मैन मेड हो चाहे वो हो जो नेचुरली मेड हो। टोपोग्राफी के अंदर मेनली आप किसी रीजन को बोलते हैं ये तो प्लेन रीजन है। प्लेन रीजन है इसका मतलब कि उस जगह का क्रॉस स्लोप, जिस जगह के ऊपर आप खड़े हैं वो एकदम फ्लैट है या फिर वो थोड़ा सा आप ये कह लीजिए इंक्लाइंड है। इंक्लाइंड कितना है? One vertical is to n horizontal form में हम बताते हैं, या इसको हम परसेंटेज में भी बता देते हैं कि कितना हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस अपॉन कितना, सॉरी कितना वन यूनिट वर्टिकल अपॉन कितना हॉरिजॉन्टल इंटू हंड्रेड इस फॉर्म में। तो अगर स्लोप जो है वो जीरो से टेन परसेंट के बीच में है तो प्लेन बोलेंगे, टेन से ट्वेंटी फाइव के बीच में है तो रोलिंग टेरेन बोलते हैं उसको, और अगर ट्वेंटी फाइव से सिक्सटी है तो माउंटेनियस बोलते हैं, ग्रेटर देन सिक्सटी है तो स्टीप बोलते हैं। और ये टेबल याद होना ही होना चाहिए हर हालत में, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे ही पूछेंगे, एज इट इज भी पूछ सकता है या फिर कहीं ना कहीं इसका यूज आ जाएगा।
तो क्रॉस स्लोप जो होता है या उस जगह की अगर हम बात करें, वहां का जो कंट्री स्लोप बोल सकते हैं आप उस पर्टिकुलर लोकेशन की बात करें तो 0 से 10 तो प्लेन बोलेंगे, 10 से 25 रोलिंग बोलेंगे, 25 से 60% है तो माउंटेनियस टेरेन आ जाएगा, और ग्रेटर देन 60% है तो उसे बोलेंगे स्टीप है ये। समझ सकते हैं ये बात, जगह के बारे में बता रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप किसी एकदम प्लेन टेरेन वाली जगह के ऊपर है, तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप कह सकते हैं दिल्ली, ठीक है, प्लेन टेरेन के अंदर कह सकते हैं उसे। फिर उसके बाद थोड़ी ढलान जहां पर शुरू हो जाती है 10 से 25%, माउंटेनियस या हिल स्टेशंस के ऊपर जब आप चल, चले जाते हैं तो वहां पे 25 से 60%, और फिर और ज्यादा ऊपर अगर आप चले जाएंगे, ट्रैकिंग पे चले जाएंगे या एवरेस्ट पे चले जाएंगे तो वहां पे क्या दिखाई देगा आपको, स्टीप टेरेन दिखाई देगा, एकदम सीधी जो चढ़ाई होती है वो दिखाई देगी। ये 10% स्लोप का मतलब क्या है? 10% स्लोप का मतलब है कि 10 मीटर अगर आप चलेंगे, 100 मीटर अगर आप हॉरिजॉन्टल चलेंगे तो 10 मीटर आपको वर्टिकल चलना पड़ेगा। मतलब आपकी उस जगह की जो ढलान है वो कुछ इस प्रकार की है। तो 10 वर्टिकल है, 100 हॉरिजॉन्टल है, तो 10 बाई 100 इंटू 100 कर लीजिए तो 10% कंट्री स्लोप बन जाएगा वहां का। तो 0 से 10 तक अगर ऐसा हो, मतलब ढलान की वैल्यू यहां से 0 से लेके फिर उसके बाद और बढ़ाते जाएं बढ़ाते जाएं बढ़ाते जाएं 10 तक लेकर जा रहे हैं, तो 0 से 10% तक जगह को प्लेन बोल सकते हैं। 100 मीटर जाने पर 10 मीटर वर्टिकल आएगा, तब तक वो प्लेन हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हाँ ना थोड़ा सा बता दीजिएगा कि स्टार्टिंग है टॉपिक का, समझ में अगर आ रहा है तो यस बता दीजिएगा, नहीं आ रहा है तो नो बता दीजिएगा। थोड़ा सा फ्लो बन जाएगा तो आई वुड आल्सो गेट कि हाँ सबको सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। यहीं पे प्रॉब्लम हो जाएगी तो फिर आगे कैसे समझ में आएगा। पीडीएफ बता दीजिए हमें, तो बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, सो टोपोग्राफी की बात कर रहे थे। टोपोग्राफी, किसी कंट्री का स्लोप 0 से 10% तो प्लेन, 10 से 25 रोलिंग, 25 से 60 माउंटेनियस, ग्रेटर देन 60 स्टीप कहेंगे उसे हम। The next important factor that affects the geometric design is the topography. It is easier to construct roads with required standards for a plain terrain. कि प्लेन टेरेन के अंदर रोड बनाना बहुत आसान होगा एज कंपेयर टू अगर किसी माउंटेनियस रीजन में आप सड़क बनाते हैं वहां ज्यादा मुश्किल हो जाएगा as compare to plain. Plain में बहुत ईजी है।
It is classified on the basis of general country slope across the road alignment. उस रोड अलाइनमेंट के अकॉर्डिंग, उस रोड अलाइनमेंट के अक्रॉस, जैसे उस रोड के अलोंग अगर आप जा रहे हैं 100 मीटर हॉरिजॉन्टल जाने पर कितना वर्टिकल जाना पड़ रहा है, this is known as country slope आप उस जगह का बता रहे हैं, परसेंटेज में इसको एक्सप्रेस किया जाता है। तो टोपोग्राफी के अंदर यहाँ पे उसका टेरेन एक्सप्रेस करते हैं। क्या बताते हैं हम उसका टेरेन, कि किस प्रकार का टेरेन है वो। नेक्स्ट आती है ट्रैफिक कैपेसिटी। पढ़ क्या रहे हैं हम? पढ़ रहे हैं हम geometric design. Geometric design of highway की बात हो रही है, जिसमें फैक्टर्स देख रहे थे। डिजाइन व्हीकल आ गया हमारा, टाइप ऑफ हाईवे जो है या टाइप ऑफ रोड आ गया। उसके बाद हमने टोपोग्राफी की बात कर ली, अब ट्रैफिक की कैपेसिटी की बात कर रहे हैं। तो ट्रैफिक कैपेसिटी का मतलब कि जो हाईवे हम कंस्ट्रक्ट करने जा रहे हैं उसके ऊपर कैपेसिटी कितनी होगी, कितने व्हीकल उसके ऊपर आएंगे, कितने व्हीकल उसको यूज करेंगे। अब कितने व्हीकल यूज करेंगे बताने का तरीका क्या हो सकता है? या तो आप ये बता दीजिए कि जी एक किलोमीटर रोड के अंदर, एक किलोमीटर लेंथ ऑफ रोड के अंदर at any instant of time कितने नंबर ऑफ व्हीकल्स रहते हैं। तो इसे तो क्या बोलते हैं, डेंसिटी बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं, डेंसिटी बोलते हैं। So density is what, vehicle per unit length, vehicle per kilometre होता है। तो एक तरीका तो ये हो सकता है कितने व्हीकल्स हैं उस रोड को यूज कर रहे हैं वो बताने का। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप किसी एक सेक्शन के ऊपर खड़े हो जाएं और उस सेक्शन के ऊपर खड़े होके आप ये बता सकते हैं कि टाइम, टाइम नोट करेंगे पर आवर कि कितने व्हीकल्स पर आवर यहां से पास हुए, कितने व्हीकल्स पर आवर यहां से पास हुए। इसका मतलब आप ट्रैफिक का वॉल्यूम बता सकते हैं। टाइम ऑब्जर्व करेंगे, सर्वे करवा सकते हैं आप, तो उसके अंदर टाइम ऑब्जर्व करेंगे कितने व्हीकल्स पर यूनिट टाइम से यहां से पास होते हैं, कौन से घंटे में सबसे ज्यादा व्हीकल होते हैं, किस आवर के अंदर सबसे कम व्हीकल होते हैं, पीक टाइम्स पता किया जा सकता है, कौन सा ऐसा टाइम है जिसमें कंजेशन सबसे ज्यादा होते हैं। तो वो सारी ट्रैफिक स्टडीज की जा सकती हैं। उनसे हम ये पता करेंगे कि ट्रैफिक कैपेसिटी क्या है, मैक्सिमम व्हीकल्स कितने यूज कर रहे हैं यूनिट टाइम के अंदर। तो वॉल्यूम की जो मैक्सिमम लिमिट होती है वो कहलाती है ट्रैफिक कैपेसिटी। वॉल्यूम की जो मैक्सिमम लिमिट होती है या कितना वो रोड एकोमोडेट कर सकती है व्हीकल्स को, that is known as traffic capacity. अब ट्रैफिक कैपेसिटी बताई कैसे जाए, कितने व्हीकल्स, ट्रैफिक कैपेसिटी बताई कैसी जाए। अब ट्रक भी चलेगा, कार भी चलेगी, बाइक भी चलेगी, साइकिल भी चलेगी, बैलगाड़ी भी चलेगी, सारे टाइप के व्हीकल चल रहे हैं। तो बताएं कैसे कि कितने व्हीकल्स, अलग-अलग थोड़ी ना बताएंगे कि ट्रक इतने गए, इतनी बसेस गई, इतनी कार्स गई। तो हमें यहां पर एक कॉमन यूनिट की जरूरत पड़ेगी, उन सारे व्हीकल्स को कन्वर्ट करने के लिए कॉमन यूनिट की जरूरत पड़ेगी। तो उसे हम बोल देते हैं पैसेंजर कार यूनिट, पीसीयू बोल देते हैं। तो पैसेंजर कार यूनिट का मतलब क्या है कि हम कन्वर्ट कर देंगे, एक कार है तो उसको वन पीसीयू बोल देंगे, एक कार जो है उसे वन पीसीयू के बराबर ही मानेंगे। अगर आप बाईसाइकिल यूज कर रहे हैं तो उसे बोल देंगे हम आधी कार के बराबर है वो। एक बाईसाइकिल जो है वो किसके बराबर है, बाईसाइकिल हो गया, मोटरसाइकिल हो गया, स्कूटर हो गया, इसको आधी कार के बराबर माना गया। कार की बात करें, वैन की बात करें, ऑटो रिक्शा, इन्हें वन यूनिट के बराबर माना गया। One PCU, one passenger car unit. PCU क्या है? एक यूनिट बना दी हमने, एक यूनिट डिफाइन कर दी जिसकी टर्म्स में व्हीकल को बताया जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे साइकिल रिक्शा। साइकिल रिक्शा को 1.5 कर देंगे। चलो ठीक है, ट्रक बस का समझ में आता है कि कार के कंपैरिजन साइज बहुत बड़ा होता है, तो थ्री पीसीयू के बराबर उनको मान लेंगे, तीन पीसीयू के बराबर है। बैलगाड़ी को सिक्स कर रहे हैं, साइकिल रिक्शा को 1.5 कर रहे हैं, इतना ज्यादा क्यों, जबकि साइकिल रिक्शा तो कार से भी छोटा होगा। तो ये जो कैटेगराइजेशन हम करते हैं ना पैसेंजर कार यूनिट का, वो किस बेसिस पे करते हैं? इस बेसिस पे करते हैं कि वो कितना कंजेशन क्रिएट करवा रहा है, कंजेशन क्रिएट करवा रहा है। क्या क्रिएट करवा रहा है? वो कितना कंजेशन क्रिएट करवा रहा है। आप अगर रोड के ऊपर जा रहे हैं, आपके आगे आगे कोई बैलगाड़ी चल रही है, तो पीछे से जो ट्रैफिक आ रहा है उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर देगा ना, वहां पे ट्रैफिक जैम लगना शुरू हो जाएगा, धीरे धीरे सबकी स्पीड जो है वो इंपैक्ट होनी शुरू हो जाएगी। तो कंजेशन के हिसाब से पैसेंजर कार यूनिट्स बताई जाती हैं कि एक बाइक जो है वो इतना ज्यादा कंजेशन नहीं क्रिएट करवाती है, तो आधा। कार जो है क्योंकि स्पीड ज्यादा होती है तो वो भी वन पीसीयू के बराबर माना। बस या ट्रक जो होता है उसको three PCU depending upon its size as well as कि वो कंजेशन कितना क्रिएट करवा सकता है। आप हाईवे पे अगर चलते हैं जहां पे भी जाम लगा होता है, आपके आगे कोई बस ट्रक चल रहा होता है, आप कभी प्रेफर नहीं करते हैं कि इसके पीछे पीछे रहे, आप सोचते हैं बस साइड में हो जाते हैं थोड़ा तो इससे आगे इजीली हम निकल जाएंगे, और यूजुअली आप निकल ही जाते हैं। तो on the basis of congestion हम देखते हैं कौन कितना कंजेशन क्रिएट करवा रहा है। तो पैसेंजर कार यूनिट्स डिफाइन कर रहे हैं हम काउंट करने के लिए, ट्रैफिक कैपेसिटी को बताने के लिए कितने नंबर ऑफ व्हीकल्स मैक्सिमम से मैक्सिमम किसी यूनिट टाइम में आए, या फिर प्रिडिक्ट कर लेते हैं। आज की डेट में देख लिया हमने, आज की डेट के अंदर कितने मैक्सिमम व्हीकल आएंगे। आज चल रहा है 2022, तो हमने देखा कि 2022 के अंदर मैक्सिमम व्हीकल कितने हैं, क्योंकि हम अभी नया एक हाईवे कंस्ट्रक्ट करने वाले हैं। हमें पता है कि इस हाईवे को कंस्ट्रक्ट करने में दो साल लग जाएंगे, तो 2024 तक ये पूरा कंस्ट्रक्ट हो पाएगा। तो हम क्या देखेंगे कि 2022 में कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ अगर और 2024 में खत्म होगा, जिस दिन ये शुरू होगा ना उस दिन जितना ट्रैफिक होगा तब से लेकर के इस हाईवे की जो सर्विस लाइफ है, अगर हम मान रहे हैं कि 20 साल के लिए हाईवे हम डिजाइन कर रहे हैं तो 2044 तक, 2044 तक वो सर्व करना चाहिए। तो 2044 के अंदर कितना ट्रैफिक हो जाएगा उसके लिए इसको डिजाइन करेंगे हम। क्लियर? तो जब कंस्ट्रक्शन खत्म हो जाएगा तब से लेके उसकी डिजाइन लाइफ जो होगी तब तक का प्रिडिक्ट करेंगे कितने व्हीकल्स हो जाएंगे और उसको वो सर्व कर पाए। तो इसके अकॉर्डिंग हाईवे जो है वो हमारा डिजाइन किया जाएगा। किसकी पर्पज से, किस टर्म्स में करते हैं? ट्रैफिक कैपेसिटी की टर्म्स में हम उसको डिजाइन करते हैं। नेक्स्ट आता है कि जो डेटा कैलकुलेट करेंगे वो डेटा कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। अगर डेटा कैलकुलेट करेंगे तो वो डेटा कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। आप वॉल्यूम काउंट लेते हैं, आप क्या करेंगे, एक साल के जो सारा डेटा था वो सारा डेटा आप उठा लेंगे। एक साल के अंदर आपको ये पता लगा, रैंकिंग दे रहे हैं आप, ये मान लीजिए कि यहाँ पे रैंक प्रोवाइड कर रहे हैं। आपने ये बोला कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर को 10 बजे से लेकर 10 A M to 11 A M वाला जो घंटा था उसके अंदर मैक्सिमम कुछ भी एक रैंडम यूनिट आप मान लीजिए कि इतने व्हीकल्स पर आ रहा है, लेट्स से कि उस दिन 10,000 व्हीकल्स पर आवर निकले उस जगह से। फिर उसके बाद नेक्स्ट कोई डेट आपने बता दी, थर्टीन्थ अप्रैल सुबह 6 से 7 मान लीजिए, उसके बाद ये 9000 व्हीकल्स आए थे एंड सो ऑन। तो पूरे साल का जो डेटा था उस साल के डेटा में से आपने रैंकिंग निकाली कि फर्स्ट नंबर पे सबसे ज्यादा वाला ट्रैफिक कौन सा था, फिर उसके बाद कब था, फिर उसके बाद कब था, third fourth fifth sixth and so on. तो ऐसे करके जो 30वें नंबर का, थर्टीएथ नंबर का जो वॉल्यूम आता है ना, एक साल के पूरे डेटा में से वो सारे आवर्स निकाले, वो सारे घंटों का डेटा कैलकुलेट किया हमने कि जिसमें सबसे ज्यादा व्हीकल्स थे। तो आपके पास वो पूरी लिस्ट आ गई कि जी सबसे ज्यादा थे इस डेट को, फिर सेकंड नंबर पे थे इस पे, थर्ड नंबर पे इस पे एंड सो ऑन। तो जो 30वें नंबर का डेटा होगा, लेट से कि 30वें नंबर पे आपके पास वैल्यू आई 5000 व्हीकल पर आवर, तो आप क्या कहेंगे कि यार अगर 10,000 व्हीकल पर आवर के अकॉर्डिंग मैं डिजाइन करूंगा ना तो बहुत ज्यादा महंगा पड़ जाएगा, बहुत ज्यादा अनइकोनॉमिकल हो जाएगा। अगर 5000 के अकॉर्डिंग करें तो होगा क्या, एक साल में ऐसे 29 आवर्स ही तो होंगे, एक साल में ऐसे 29 घंटे ही तो होंगे जब जिसके लिए हम डिजाइन कर रहे हैं उससे ज्यादा ट्रैफिक होगा। तो मतलब एक साल में सिर्फ 29 आवर्स ही तो होंगे जब कंजेशन हो सकता है, ट्रैफिक जैम लग सकता है। तो 29 आवर्स आउट ऑफ 365 डेज और 365 इंटू 24 आवर्स कर दूं तो ये कोई बड़ी बात तो नहीं है। मतलब जाम जो लगेगा या कंजेशन जो क्रिएट होगा, या यूं कह लीजिए कि प्रोबेबिलिटी ऑफ कंजेशन अगर पूछें हमसे कि कंजेशन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो हम कह रहे हैं कि हम थर्टीएथ आवर, 30वें घंटे के लिए थर्टीएथ आवर हाईएस्ट वॉल्यूम एक साल के डेटा निकाला, उसमें से टॉप 30 वाले घंटे निकाले जिनमें सबसे ज्यादा ट्रैफिक था, और उनमें से 30वें नंबर वाले घंटे के लिए हम डिजाइन करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि एक साल में सिर्फ ऐसे 29 घंटे ही तो होंगे जब हमारे डिजाइन वाले ट्रैफिक से ज्यादा ट्रैफिक आएगा, मतलब उस वक्त जाम लगेगा, कंजेशन क्रिएट होगा। तो एक साल में 29 आवर्स तो चल ही सकता है अगर इतने पैसे बच रहे हैं हमारे। समझ में आ गया?
कम समझ में आया, दोबारा से सुन लीजिए। एक पूरे साल का डेटा निकालना है आपको, किसी ने आपको पूरी जानकारी दे दी है, पूरा सर्वे किया गया और आपको ये बताया गया कि एक साल के अंदर टॉप थर्टी आवर्स, एक साल के आपने टॉप थर्टी आवर्स निकाल लिए हैं, टॉप तीस घंटे आपने निकाल लिए हैं, उन जिन तीस घंटों में सबसे ज्यादा ट्रैफिक रहा और आपने उनको लिस्ट आउट कर लिया, रैंक दे दिया, नंबर वन सबसे ज्यादा किस दिन था, नंबर टू किस दिन था और कितना था, नंबर थ्री किस दिन था कितना था। तो इस हिसाब से जो तीसवें नंबर पे आएगा ना, थर्टीएथ वाला जो आएगा, उस वॉल्यूम को मानेंगे कि पांच हजार व्हीकल पर आवर के अकॉर्डिंग डिजाइन कर लेते हैं। क्यों कर लेते हैं तीसवें के अकॉर्डिंग? इसलिए कर देते हैं कि एक साल में ऐसे उनतीस घंटे ही तो आएंगे, इससे ऊपर ट्वेंटी नाइन आवर्स ही तो हैं। जिस वॉल्यूम के लिए हम डिजाइन कर रहे हैं उससे ऊपर ट्वेंटी नाइन आवर्स ही तो होंगे जब कंजेशन हो सकता है। जल्दी से बताइए समझ में आया या नहीं आया? ट्वेंटी नाइन आवर्स कैसे होगा समझ नहीं आया, वही तो बता रहे हैं दोस्त। चलो ठीक है, डन। पूरे साल का डेटा होगा दोस्त, ऐसे थोड़ी है कि दो दिन के अंदर ये काम कर लेंगे, दो दिन का डेटा नहीं लेना। Top thirty hours of entire year, पूरे साल का डेटा आप कंसीडर कर रहे हैं, उसमें से आप टॉप थर्टी आवर्स चूज कर रहे हैं, उन थर्टी आवर्स में से जो तीसवें नंबर का होगा उसके अकॉर्डिंग डिजाइन करेंगे हम। क्यों? क्योंकि twenty nine hours in a year कोई बड़ी बात नहीं है, अगर इतने आवर कंजेशन हो ही जाता है तो इसकी प्रोबेबिलिटी या परसेंटेज में अगर हम बात करें, इंटू हंड्रेड करके अगर परसेंटेज में बात करेंगे तो वो जीरो पॉइंट थ्री थ्री परसेंट आता है। वो कितना आता है? जीरो पॉइंट थ्री थ्री परसेंट आता है। So generally design capacity is taken as thirtieth highest hourly volume, तीसवें घंटे की हाईएस्ट वाली जो वॉल्यूम होती है, तीसवें नंबर पे जो होती है उसका इस्तेमाल करते हैं। Only for twenty nine hours in a year, एक साल में सिर्फ उनतीस घंटे ही ऐसे आएंगे जब हम हमारे डिजाइन वाली वॉल्यूम से मतलब ज्यादा ट्रैफिक जब आएगा उसके ऊपर। तो प्रोबेबिलिटी की बात करेंगे तो 29 आवर्स आउट ऑफ 365 इंटू 24, तो ये आता है 0.33। So for Indian condition 30th highest hourly volume comes around 8 to 10% of annual average daily traffic. Annual average daily traffic क्या होता है कि आप पूरे साल में कितना ट्रैफिक आया डिवाइड बाय 365 कर लीजिए, तो एट एन एवरेज एक दिन के ऊपर कितना ट्रैफिक आ रहा है ये हम बता रहे हैं, एवरेज ले रहे हैं यहाँ पे। नेक्स्ट आता है दोस्तों डिजाइन स्पीड। डिजाइन स्पीड की अगर हम बात करें तो डिजाइन स्पीड वो स्पीड हम कंसीडर करते हैं, आपने डेटा लिया यार ऐसे कैसे काम चलेगा, आप एक बात बताओ, नोट्स कैसे बनाने हैं, इसके शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने हैं, छोटे बच्चे तो हो नहीं आप, सारी चीजें इंपॉर्टेंट क्या है वो आपको बताई जाती हैं, क्वेश्चंस आपको करवाए जाते हैं, तो सब कुछ मास्टर जी थोड़ी ना बता देंगे दोस्त। अब यहाँ पे जो भी चीजें हैं ना ये सारे नोट्स हैं, फालतू की चीज कोई भी नहीं करवा रहे, फा-, फालतू की चीज जो है वो कोई भी नहीं बताई जाएगी, क्योंकि पढ़ाई आप किस लिए कर रहे हैं, पढ़ाई आप इसलिए कर रहे हैं कि for your future, for your career, entertainment के लिए तो कर नहीं रहे, तो एंटरटेन तो आपको करना नहीं है उस पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पे टाइम वेस्ट हम वैसे भी नहीं करने वाले हैं, तो आप अपना इंपॉर्टेंट टाइम निकाल के आए हैं पूरे दिन का, तो जो इंपॉर्टेंट है वही सारी चीजें डिस्कस की जा रही हैं। So everything that is visible to you, that is being written here, that is being taught to you, that is being told to you कि इंपॉर्टेंट है, तो वो सारा नोट्स में होना चाहिए आपके, सिंपल। फिर शॉर्ट नोट्स में वो चीज लिखनी है जो याद नहीं रहेगी आपको। अब इस चीज के ऊपर रोज रोज क्यों परेशान होना है कि क्या नोट्स और फिर उसके बाद ये पीडीएफ वाले सब मिल जाएगा दोस्त, पढ़ाई पे ध्यान दो फिलहाल। टॉप 10 क्यों नहीं लेते हैं? इकोनॉमिक नहीं होता है दोस्त, टॉप थर्टीएथ वाला ले लेते हैं, थर्टीएथ नंबर वाला, क्योंकि अगर 10 पे जाएंगे तो वॉल्यूम बहुत ज़्यादा आ जाएगा, इतना ज़्यादा व्हीकल एक्चुअल में ट्रैवल कर ही नहीं रहा है, इतनी बड़ी बड़ी रोड्स वैसे इंडिया के अंदर इतना ज़्यादा अभी जो है हालात ख़राब चल रहे हैं, तो पूरा पैसा अगर हम रोड्स के ऊपर ही लगा देंगे तो बाकी डेवलपमेंट क्या करेंगे, अनएम्प्लॉयमेंट पे क्या काम करेंगे, फूड सिक्योरिटी के ऊपर क्या वर्क करेंगे, एजुकेशन पे क्या करेंगे। तो पैसा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ठीक है। हम साइकिल पे ही क्यों चल रहे हैं, हमारे पास बाइक क्यों नहीं है, कार क्यों नहीं है, कार है तो बीएमडब्ल्यू क्यों नहीं है, तो वही वाले फैक्टर आ जाते हैं, इकोनॉमी।
चलो शुरू करते हैं। Geometric design की बात कर रहे थे। Geometric design के अंदर आती है डिजाइन स्पीड। डिजाइन स्पीड के अंदर मतलब एक स्पीड बतानी होगी हमें, और वो वाली जो स्पीड होगी, अब ध्यान से सुनना आप, जो जो चैट के अंदर बात करेगा, जिसकी चैट दिख गई, मैं फिर उसके बाद जो भी क्वेश्चन होंगे समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, फिर एंटरटेन नहीं कर सकते दोस्त, ठीक है। आपको कुछ भी नहीं आता वो चल जाएगा, लेकिन जो बताया जा रहा है एकदम जीरो से एकदम स्क्रैच से बताया जा रहा है, उसको सुन नहीं रहे हैं, इधर उधर की पंचायतियां कर रहे हैं, तो वो चीज एंटरटेन नहीं की जाएगी, simple as that. Design speed की बात कर रहे हैं तो एकदम मेक क्लियर आपके सारे सेंसेस जो हैं वो प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। डिजाइन स्पीड, जब भी हम डेटा कलेक्ट कर लेंगे कि सारे व्हीकल्स किस किस स्पीड के, किस किस रेंज के कितने व्हीकल्स जा रहे हैं, जीरो टू टेन किलोमीटर पर आवर के कितने व्हीकल्स हैं, तो पूरा हमारे पास डेटा होगा कि जीरो से लेके दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड के कितने व्हीकल्स जा रहे हैं, लेट से वन थाउजेंड व्हीकल गए। फिर उसके बाद हमने बोल दिया टेन टू ट्वेंटी के कितने गए, ट्वेंटी टू थर्टी कितने गए, एंड सो ऑन। इस तरीके से पूरा डेटा अवेलेबल होगा कितने व्हीकल्स किस किस स्पीड से जाते हैं। फिर हम ये देखेंगे कि वो स्पीड कौन सी है जिस स्पीड के ऊपर अट्ठानवे परसेंट, जिस स्पीड पर या जिससे नीचे अट्ठानवे परसेंट ऑफ द व्हीकल मूव कर रहे हैं। एग्जांपल के तौर पे हमारे डेटा के अकॉर्डिंग ये आंसर आया हमारे पास कि अस्सी किलोमीटर पर आवर वो स्पीड है जिस स्पीड के ऊपर या फिर जिस स्पीड से कम अट्ठानवे परसेंट व्हीकल चल रहे हैं, तो उसे बोलते हैं अट्ठानवे परसेंटाइल स्पीड। हाईवे के Geometric Design के अंदर जो इस्तेमाल होती है वो कौन सी इस्तेमाल होती है, अट्ठानवे परसेंटाइल स्पीड इस्तेमाल होती है, वो स्पीड जिस पर या जिससे नीचे अट्ठानवे परसेंट ऑफ द व्हीकल्स मूव कर रहे हैं, तो अट्ठानवे परसेंटाइल स्पीड हम कंसीडर कर लेंगे। अगर हम बात करते हैं दोस्तों एक्सप्रेस वे की, तो एक्सप्रेस वे के अंदर कम से कम वो स्पीड, मिनिमम स्पीड का मतलब यहां पे ये नहीं है कि आप कम से कम इतनी स्पीड पे तो चलाओ, हमारे डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से कि अगर हम Geometric Design कर रहे हैं तो Geometric Design के अकॉर्डिंग कम से कम इतनी स्पीड मानकर तो डिजाइन करो ही करो। क्यों? क्योंकि एक्सप्रेस वे के ऊपर व्हीकल ऑलरेडी बहुत तेज स्पीड से जा रहा होगा, जब तेज स्पीड से जा रहा होगा तो वो सेफ रहे, उसकी सेफ्टी इंश्योर करना हमारा काम है। तो वो कर्व्स आए तो कर्व के ऊपर प्रॉपरली मुड़ पाए, प्रॉपर साइट डिस्टेंसेस अवेलेबल रहे कि एकदम से उसको कोई ऑब्स्ट्रक्शन ना दिखे, उसको सफिशिएंट डिस्टेंस मिले ताकि वो अपने व्हीकल को रोक पाए। तो इसके लिए आप यहां पर कम से कम हंड्रेड किलोमीटर पर आवर इतनी स्पीड के लिए तो आप डिजाइन करें करें। रूलिंग स्पीड का मतलब क्या होता है? रूलिंग शब्द बताता है मैक्सिमम, एक्सट्रीम वाली वैल्यू बताता है कि मैक्सिमम सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से। स्पीड की बात करेंगे तो रूलिंग स्पीड का मतलब हो जाएगा कि डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से जो मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रोवाइड की जा सकती है, तो वो 120 किलोमीटर पर आवर हम कंसीडर करते हैं। नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे के लिए आ जाती है वो 100 किलोमीटर पर आवर कि डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से मैक्सिमम सेफ स्पीड जो कंसीडर की जा सकती है स्टेट हाईवे के लिए वो 100 किलोमीटर पर आवर है। कम से कम स्टेट हाईवे को 80 किलोमीटर पर आवर के लिए तो डिजाइन करेंगे ही करेंगे। तो इस अकॉर्डिंग हम डिजाइन स्पीड जो है वो सेलेक्ट करते हैं कि डिजाइन स्पीड क्या होगी हमारे इस पर्टिकुलर हाईवे के लिए, और आगे थ्रू आउट जो है उसका हम इस्तेमाल करेंगे। फिर उसके बाद आते हैं दोस्तों सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर।
सरफेस कैरेक्टरिस्टिक का मतलब क्या है? अगर आप रोड के ऊपर जा रहे थे और आपको अपना व्हीकल रोकना पड़ गया, अगर आप रोड के ऊपर जा रहे थे और आपको अपना व्हीकल रोकना पड़ गया, ब्रेक्स आप अप्लाई करेंगे तो ब्रेक्स अप्लाई करने से व्हीकल रुकेगा। क्यों रुकेगा? क्योंकि फ्रिक्शन एक्ट किया ऑपोजिट डायरेक्शन में। क्यों रुका? क्योंकि फ्रिक्शन एक्ट किया ऑपोजिट डायरेक्शन में। अब आप कौन सी डायरेक्शन में चल रहे थे? आप रोड की ही लेंथ की डायरेक्शन में चल रहे थे, या यूं कह लीजिए कि आप लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में चल रहे थे। तो यहां पे कौन सा फ्रिक्शन एक्ट करेगा? लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन एक्ट करेगा whenever you are going for the operation of braking. तो जब भी B R A K I N G brake लग रहे हैं, जब भी बी आर ई ए के नहीं, B R A K I N G, तो ब्रेकिंग का ऑपरेशन जब भी हो रहा है तो उस केस में लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन का फ्रिक्शन जो है वो एक्ट करता है। जब भी हम कर्व की बात करते हैं, या फिर ये कह लीजिए कि हॉरिजॉन्टल कर्व के ऊपर होते हैं, जब भी हम हॉरिजॉन्टल कर्व के ऊपर होंगे तो जब आप टर्न ले रहे हैं, चाहे राइट टर्न ले रहे हैं चाहे लेफ्ट टर्न ले रहे हैं, तो आपने अक्सर महसूस किया होगा, आप बाइक पर जा रहे हैं, साइकिल पे जा रहे हैं, कार पे जा रहे हैं, कैसे भी जा रहे हैं, जब आप टर्न के ऊपर होते हैं तो आउटवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगती है, जिसे बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जब आउटवर्ड डायरेक्शन में लगती है तो आपके व्हीकल के जो टायर्स हैं वो घिसते हैं, स्किडिंग होती है उसके, तो वो टायर्स इस डायरेक्शन में जाएंगे। जब वो इस डायरेक्शन में जाने की टेंडेंसी बन रही है, उनकी इधर खींचने की टेंडेंसी बन रही है, तो उस वक्त फ्रिक्शन एक्ट करेगा यहां पर इनवर्ड्स डायरेक्शन में। ये कर्व का सेंटर था तो इसलिए इसको आउटवर्ड डायरेक्शन बोल देंगे, इसको इनवर्ड। तो अगर व्हीकल के ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आउटवर्ड डायरेक्शन में जा रही थी तो फ्रिक्शन जो है वो इनवर्ड डायरेक्शन में आया। ये रोड की लेंथ वाली डायरेक्शन थी, ये इसकी लेटरल डायरेक्शन थी। तो यहां पर जो फ्रिक्शन एक्ट करता है वो कौन सा एक्ट करता है? लेटरल फ्रिक्शन एक्ट करता है। ये आपको याद रखने हैं। ब्रेकिंग का ऑपरेशन होगा, लॉन्गिट्यूडिनल फ्रिक्शन एक्ट करेगा। कर्व्स के ऊपर होंगे, लेटरल फ्रिक्शन जो है वो यहां पर एक्ट करने वाला है। नेक्स्ट बात आती है कि जब आप, अगर आप मान लीजिए किसी कीचड़ वाली या कोई स्लिपरी, बारिश के दिन चल रहे हैं तो आपको ये चीज जो है महसूस होती होगी। अगर आप अपने व्हीकल को चलाते हैं और उसी जगह के ऊपर ही लगभग व्हीकल खड़ा हुआ है और उसके व्हील्स अगर रोटेट कर रहे हैं तो वो क्या हो रहा होता है, वो स्लिप हो रहा होता है अपनी जगह पर, या फिर ज्यादा उसने लेंथ वाला डिस्टेंस कवर नहीं किया है, वहीं पर वो घूमता हुआ जा रहा है, तो आप कह रहे हैं स्लिपिंग हो रही है। स्किडिंग कब होती है? आप बोलते हैं कि चोट लग गई, कैसे लग गई कोई आपसे पूछता है तो आप कहते हैं बाइक स्किड हो गई। क्या हो गया? बाइक स्किड हो गई। बाइक स्किड होने का मतलब क्या होता है? जब आप रोड के ऊपर जा रहे थे और एकदम से आगे कोई ऑब्स्ट्रक्शन आया, आपने ब्रेक अप्लाई किए, ब्रेक अप्लाई करते ही क्या हो गया, व्हीकल के व्हील्स जो थे वो व्हील तो जैम हो गए, उनका मूवमेंट रुक गया, लेकिन फिर भी आपकी गाड़ी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में या आगे की डायरेक्शन में मूव करती हुई चली जा रही थी, तो वो क्या कहलाता है? स्किडिंग कहलाता है। वो होता है स्किड। स्लिप का मतलब होता है अपनी ही जगह पर रोटेट करते रहना या रोटेट कर रहे हैं उसके कंपैरिजन में आगे कम मूव कर रहे हैं। स्किड का मतलब होता है कि रोटेशन रुक चुका है या कम हो चुका है और फर्दर आगे की डायरेक्शन में मूवमेंट जो है वो हो रही है। टायर जो है वो घिसना शुरू हो गए हैं, स्किड मार्क रोड के ऊपर आने शुरू हो गए हैं, रोड के ऊपर टायर्स के निशान आने शुरू हो गए हैं, तो इसे क्या बोलते हैं? स्किडिंग बोलते हैं। अक्सर हम बोल देते हैं कि बाइक स्लिप हो गई थी और गिर गया था। तो स्लिप होने का एक तो वो मतलब होता है कि वैसे लिटरली जैसे एकदम कहीं से फिसल गई वो वाली चीज, लेकिन अगर ऐसा होता है जब आप ब्रेक्स अप्लाई करते हैं तो ब्रेक्स अप्लाई करने से व्हील का मूवमेंट जो है वो रुक जाता है। अब व्हील का मूवमेंट रुक जाता है तो आप एक ऐसी व्हीकल को इमेजिन करिए, एक ऐसी बाइक को इमेजिन करिए जिसके व्हील्स नहीं घूम रहे हैं और वो व्हील घिसते हुए जा रही है, तो क्या उस व्हीकल के ऊपर आपका कंट्रोल रहेगा? आप अगर साइकिल चलाते हैं या बाइक चलाते हैं, कार चलाते हैं, कुछ भी चलाते हैं, उसको स्टीयर आप तभी कर पाते हैं, उसको स्मूथली आप टर्न दे पाते हैं, डायरेक्शन दे पाते हैं, कंट्रोल कर पाते हैं तभी जब उसके व्हील्स की मूवमेंट है। तो अगर व्हील्स की मूवमेंट एकदम से रुक जाएगी, एकदम से ब्लॉक हो जाएगी, तो अब वो घिसते हुए जाएगा। जब घिसते हुए जाएगा तो उसके ऊपर आपका कंट्रोल नहीं रहेगा, इसी वजह से एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। तो इसी के कारण ये काफी सारे रिफॉर्म्स किए गए व्हीकल्स के अंदर, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम या एबीएस सिस्टम जो है वो आ गए, जिसके कारण व्हीकल जो है उसकी ब्रेकिंग भी हो जाती है, लेकिन व्हील्स के मूवमेंट जो है वो भी कुछ हद तक मेंटेन्ड रहते हैं, जिससे कि आप व्हीकल की डायरेक्शन को, स्टीयरिंग को कंट्रोल कर पाए। तो ये मेन मेन बातें थी। स्किड क्या होता है, स्लिपिंग क्या होता है, लॉन्गिट्यूडिनल कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। जब भी आप व्हीकल कोई ब्रेक अप्लाई कर रहे हैं, रोड के ऊपर जा रही थी, सीधी रोड पर ब्रेक अप्लाई करेंगे तो लॉन्गिट्यूडिनल कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन लगेगा, जिसकी वैल्यू 0.35 से 0.4 के बीच में होती है। जब भी आप टर्न के ऊपर होते हैं, कर्व के ऊपर होते हैं, तो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो लगता है वो लेटरल वाला लगता है, जिसकी वैल्यू 0.15 होती है। Lack of friction causes skidding and slipping. Skidding और स्लिपिंग लैक ऑफ फ्रिक्शन के कारण होती है। स्लिपिंग क्यों हो रही है? वहीं पे मूव कर रहा है व्हील। स्किडिंग क्यों हो रही है? फॉरवर्ड डायरेक्शन के अंदर व्हील का मूवमेंट जो है, सर्कुलर मूवमेंट रुक गया है, लेकिन लॉन्गिट्यूडिनल मूवमेंट चल रहा है। If one revolution of wheel leads to longitudinal movement greater than 2 pi r या फिर पाई डी, तो स्किडिंग बोलेंगे। अब एक आपके व्हील के ऊपर एक कोई निशान बना दीजिए, यहां पर व्हील के ऊपर निशान बना दिया, एक बार घूमेगा तो 2 पाई आर या पाई डी डिस्टेंस कवर होना चाहिए। लेकिन स्किडिंग के केस में क्या होता है कि जब ये एक बार घूमकर वापस अपनी पोजीशन पे आएगा ना, तो पाई डी डिस्टेंस की जगह पर वो ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लेगा। स्किडिंग के अंदर क्या होगा, एक बार जब ये यहां से घूम के यहां पे आ गया तो पाई डी डिस्टेंस कवर करने के बजाय वो ज्यादा डिस्टेंस कवर कर लेगा। जब ये वाला पॉइंट जहां पर टायर पे निशान बनाया था हमने, वो वापस घूम के अपनी पोजीशन पे आएगा। स्लिपिंग के केस में क्या होगा, अगर टायर के ऊपर आप कोई निशान बना दें और अब वो टायर स्लिप कर रहा है, तो उस केस में एक बार ये घूमकर ये पॉइंट वापस यहां आ जाएगा, तो पाई डी डिस्टेंस से भी कम वो डिस्टेंस ट्रेवल करता है, तो हम उसे बोल देते हैं कि वो क्या कर रहा है, वो व्हील स्लिप हो रहा है। तो स्लिपिंग और स्किडिंग के अंदर आई होप आपको अंतर समझ में आ गया होगा। सो ये नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक था सरफेस का। फिर उसके बाद आता है अनइवननेस इंडेक्स। रोड्स के ऊपर बम्प्स होते हैं, अनड्यूलेशंस होते हैं, तो इनको हम बम्प इंटीग्रेटर की मदद से पता कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, कुछ इस तरीके का ये दिखता है। तो अनइवननेस इंडेक्स जो है वो हम पता कर सकते हैं। Unevenness index is specified by bump integrator. ये छोटा सा आपके पास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है। ये डेटा अभी के लिए आप छोड़ सकते हैं, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आते हैं क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स। क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स के अंदर आते हैं sight distance, horizontal alignment, vertical alignment या फिर इंटरसेक्शन वाली डिटेल्स। Cross section elements के अंदर क्या क्या आते हैं देखते हैं इनको एक एक करके। हाईवे का क्रॉस सेक्शन, अब यहां से फोकस करना शुरू कर दीजिएगा। पहला आता है कैरिजवे। एक हाईवे था, इस हाईवे का क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, इस हाईवे को यहां से ऐसे कट कर रहे हैं। जब इसका क्रॉस सेक्शन हम ऑब्जर्व करेंगे तो इसमें आपको क्या क्या दिखाई देगा। कैरिजवे दिखेगा, वो क्या होता है, shoulder, curves, median, road margins, ये सब हमें दिखाई पड़ेगा। सबसे पहले लेन्स समझ लेते हैं, लेन्स क्या होती हैं। अगर आप किसी हाईवे को देखते हैं और इस तरीके का दिखेगा, बीच के अंदर यहां पर येलो लाइन होती है, और वो भी किस फॉर्म में, येलो या जनरली it is yellow जो यूज होती है वो एयर फील्ड्स के अंदर यूज होती है, व्हाइट हम यूज कर लेते हैं जो हमारी रोड होती है उनके अंदर। जहां पर भी ज्यादा सॉलिड रिस्ट्रिक्शंस दिखानी होती है वहां पे येलो का इस्तेमाल किया जा सकता है कि मतलब अगर यहाँ पे येलो है इसका मतलब आप अपनी लेन के अंदर ही रहें, जरूरत पड़े तो चेंज कर लीजिए, बीच में तो बिल्कुल ही ना चलाएं, अपनी लेन में चलाएं। अगर ये डैश वाली येलो, डैश वाली व्हाइट लाइंस चल रही हैं, ये लेन को स्पेसिफाई कर रही है कि एक लेन यहाँ पर, दूसरी लेन यहाँ पे है, पूरी सॉलिड लाइन कंटिन्यूअस चलेगी तो सॉलिड लाइन ये सिग्निफाई करती है, जैसे आपको यहाँ पर ये सॉलिड लाइन दिख रही है तो ये सॉलिड लाइन ये बताएगी कि इससे क्रॉस मत कीजिएगा, इधर नहीं जाना है आपको। और एकदम येलो लाइन आ जाए, जैसे सिटीज के अंदर ऐसी जगह आ जाती है जहां पर सिटी के अंदर डिवाइडर बना पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी मार्केट वाली रोड है, आर्टीरियल रोड्स हैं, और उन रोड्स के बीच में अगर डिवाइडर भी बना दिया तो अवेलेबल विड्थ पहले ही कम थी रोड की, आपने और कम कर दी, तो उस केस में वहां पे क्या किया जा सकता है, एकदम सॉलिड येलो लाइन बीच में आप बना दीजिए, कंटिन्यूअस सॉलिड येलो लाइन। तो वो येलो लाइन यही बताएगी आपको कि इसको क्रॉस नहीं करना है, इधर वाले इधर ही रहें, उस तरफ वाले उधर ही रहें। तो इस तरीके से इनको बनाया जा सकता है। हालांकि मार्किंग्स और इनको हम अलग से एक चैप्टर के अंदर या एक टॉपिक के अंदर इनको अलग से हम पढ़ेंगे। फिलहाल लेन्स की बात कर रहे थे, लेन्स का समझना जरूरी था कि अगर ऐसा हाईवे हमें दिखाई देता है तो वो कितने लेन का हाईवे है, इसे टू लेन वाला हाईवे बोलेंगे या फोर लेन वाला बोलेंगे, तो इसे हम फोर लेन वाला हाईवे बोलेंगे। One lane, two lane, three lane, four lane.
फोर लेन वाला है आपके पास, और इसका जो कैरिज वे है वो कैसा है, ड्यूअल है, एक तरफ इधर जाने वाला एक तरफ आने वाला आपके पास कैरिज वे आ जाता है। तो ये कैरिज वे बोलते हैं जितना भी ये रोड का सरफेस जो हम यूज करते हैं ना, जिसके ऊपर व्हीकल चलता है या जो पेवमेंट होता है, इसके अंदर अगर आप बात करेंगे तो ये कैरिज वे आपको इसका दिखाई दे रहा है। तो कैरिज वे के ऊपर चलते हैं, उसके ऊपर लेन्स बनी हुई होती हैं, तो इसको फोर लेन वाला हाईवे हम बोलेंगे। नेक्स्ट आपको कुछ और ट्रैक दिखते हैं, फुटपाथ वाले दिखते हैं, साइकिल ट्रैक्स दिखते हैं, बस लेन्स दिख जाती हैं। ये आपके पास कैसी रोड है, two lane two way road है, एक लेन दूसरी लेन, इस पे व्हीकल्स जा सकते हैं और इस तरफ से व्हीकल्स आ सकते हैं, इसे हमने कैरिज वे बोल दिया। इसमें अगर हम बात करें तो यहां पे आपके पास जो पेवमेंट था ओवरऑल, उस पेवमेंट के साइड में यहां पे ये एक कच्ची जगह दिखाई दे रही है, अनट्रीटेड है, इसके ऊपर पेवमेंट नहीं बनाई, तो इसको अनट्रीटेड शोल्डर बोल देंगे। अगर किसी व्हीकल को रुकना है तो व्हीकल को रेस्ट पे अगर लेके आना है, रोकना है, तो टेम्परेरीली पार्क किया जा सकता है शोल्डर के ऊपर। अब ये शोल्डर इस तरफ जैसा दिखाई दे रहा है, यहाँ पर ट्रीटेड वाला हो गया। इस तरफ की बात करें तो वो कच्चा वाले सिचुएशन के अंदर ही है, अनट्रीटेड जो है वो शोल्डर पॉसिबल हो सकता है। शोल्डर की एक और इमेज आपको यहाँ पे भी दिखाई दे रही है। Four lane divided carriage way और ड्यूअल कैरिज वे, एक तरफ जाने वाला एक तरफ आने वाला, बीच के अंदर हमने यहाँ पे क्या बना दिया, ट्रैफिक सेपरेटर या फिर मीडियन जिसको हम बोलते हैं, वो हमने बीच के अंदर कंस्ट्रक्ट कर रखी है। इन highways को या फिर इन जो ये लेन्स हैं आपके पास, एक कैरिज वे जाने वाला एक कैरिज वे आने वाला, इन कैरिज वेज को अलग अलग लेवल पे भी बनाया जा सकता है, जिससे कि रात में ड्राइव करते टाइम प्रॉब्लम ना हो, आंखों के अंदर जो सामने से आने वाले लाइट्स का ग्लेयर है वो प्रॉब्लम क्रिएट ना करें। तो इनको अलग अलग लेवल्स के ऊपर भी बनाया जा सकता है ट्रैफिक को प्रॉपरली सेग्रीगेट करने के लिए। गार्ड रेल्स देखी होंगी आपने साइड के अंदर, ये गार्ड रेल्स भी इंपॉर्टेंट होती है कि कोई व्हीकल जो है वो अगर हाई हाई स्पीड के ऊपर यहाँ से चल रहा था तो एकदम से कोई एनिमल्स जो है वो यहाँ पे ना क्रॉस करके आ जाएं, या व्हीकल भी अगर एक्सीडेंटली ऑफ ट्रैक हो रहा है, ब्रेक फेल हो जाते हैं, तो उस केस के अंदर ये रोड अगर एलिवेटेड थी, उठी हुई रोड थी, आसपास कोई खाई थी या कुछ भी ऐसे मतलब खतरा था कि अगर व्हीकल नीचे गिर जाएगा तो इमीडिएटली उसकी वजह से ज्यादा डैमेज होगा एज कंपेयर टू एक्सीडेंट, तो उनके लिए ये गार्ड रेल्स जो है ये लगाई जाती हैं। नेक्स्ट, गार्ड रेल्स के कुछ और एग्जाम्पल भी हैं। रोड के एंड के ऊपर यहां पर कुछ रेज्ड पोर्शन आपको दिखाई देता है, थोड़ा रेज्ड पोर्शन, उठा हुआ पोर्शन आपको दिखाई देता है, इसको हम क्या बोलते हैं, कर्ब बोलते हैं। It is known as kerb. तो कर्ब अलग अलग टाइप से अलग अलग जगह पे आपको देखने को मिल सकता है। साइड में रोड के किनारे के ऊपर आपके पास होगा, मीडियन या ट्रैफिक सेपरेटर जो होता है उसके अंदर भी यूज किया जा सकता है। तो रेज्ड पोर्शन जो होता है that is known as kerb. Carriage way की बात करें, एक एक करके अब सारे एलिमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन क्या क्या पूछे जाते हैं। सबसे पहला आता है कैरिज वे। कैरिज वे के ऊपर क्या जाएंगे, व्हीकल्स ट्रेवल करेंगे, एक्चुअल में ट्रेवल करेंगे।
एग्जाम में क्या पूछता है कि कैरिज वे अगर सिंगल लेन वाला है, जैसे विलेज रोड्स आपके पास होती हैं तो सिंगल लेन होती है, और सिंगल लेन अगर आपके पास है तो कैरिज वे की विड्थ कितनी होनी चाहिए, 3.75 मीटर। ड्यूअल लेन है और उसके ऊपर कोई रेज्ड एजेस नहीं है, कर्व नहीं प्रोवाइड कर रखे हैं आपने, तो 7 मीटर ड्यूअल लेन के केस में। अगर कर्व प्रोवाइडेड है तो 7.5 मीटर। कर्व प्रोवाइडेड है तो कर्व से बेसिकली क्या हो जाएगा, जैसे अगर ये कर्व दे दिया तो ऐसा नहीं होगा कि कोई व्हीकल कभी चलता चलता एकदम से, जैसे कि हमारे यहाँ हो जाता है, आप सोचेंगे कौन जाएगा यहाँ से यहाँ ऐसे टर्न लेके सीधा इधर से निकाल दो, तो व्हीकल्स जो हैं वो इनको ओवरराइड नहीं करेंगे, दैट इज इट. तो एक मेन रीजन ये हो जाता है कर्व्स जो है वो थोड़ी इन चीजों को इंश्योर कर देते हैं। तो कर्व आपके पास अगर नहीं है, तो जब कर्व नहीं है तो पेवमेंट की विड्थ थोड़ी सी ज्यादा प्रोवाइड कर देंगे। तो ड्यूअल लेन अगर आपके पास है और रेज्ड कर्व उसके अंदर है तो 7.5 मीटर आप उसकी विड्थ प्रोवाइड करेंगे। मल्टीपल लेन्स हैं, जैसे इसके अंदर दो, इससे भी ज्यादा अगर लेन्स हो, चार लेन इस तरफ हो, चार लेन उस तरफ हो, 8 लेन का हाईवे अगर हो या 6 लेन वाला हो, 3 इस तरफ 3 इस तरफ, तो मल्टीपल लेन के केस में 3.5 मीटर पर लेन, एक लेन की जो विड्थ होगी वो 3.5 मीटर आप कम से कम कंसीडर करेंगे। तो ये डिजाइन के क्राइटेरियाज हैं हमारे। Intermediate लेन होती है, Intermediate लेन के केस में जहां पे भी आप मल्टीपल लेन्स नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं, लेकिन हाँ विड्थ थोड़ी ज्यादा चाहिए, जैसे सिटीज के अंदर हो जाता है, तो सिटीज में कई जगह ऐसी होती है, कई रोड्स ऐसी होती हैं जहां पे पॉसिबल नहीं है कि आप दो लेन्स बना पाए, तो फिर वहां पे Intermediate लेन जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं आप, तो वो 5.5 मीटर की दी जा सकती है। नेक्स्ट आते हैं शोल्डर्स। रोड के किनारे पर साइड में ये ट्रीटेड वाला पोर्शन भी उसका हो सकता है, अनट्रीटेड पोर्शन भी हो सकता है। तो शोल्डर्स का काम होता है कि जो व्हीकल्स रुके हुए हैं, रेस्ट पे आ जाते हैं, उनको पार्क करने के लिए यूज किया जाता है। एग्जाम में अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछेगा तो आपसे पूछ सकता है कि शोल्डर की विड्थ कम से कम कितनी डिजायरेबल हम कह रहे हैं, तो व्हीकल की जो विड्थ है उतना तो 2.5 मीटर आप उसको कंसीडर कर लेंगे कि कम से कम 2.5 मीटर हो। कर्व्स की अगर हम बात करें तो बाउंड्री को इंडिकेट कर देता है, रोड की बाउंड्री है या फिर मीडियन के ऊपर भी आपको कर्व्स जो है वो देखने को मिल सकते हैं। तो पेवमेंट के ऊपर, फुटपाथ के ऊपर या शोल्डर्स जो हैं उनको अगर आप सेपरेट कर रहे हैं तो इनके एंड पे यहाँ पे कर्व्स प्रोवाइड किए जा सकते हैं। मीडियन की बात करें, ट्रैफिक सेपरेटर, आने वाला व्हीकल जो है, जाने वाले व्हीकल है, इनको अलग अलग वो कर देगा, ट्रैफिक सेपरेटर का काम होता है इसका। अब मीडियन की जो कम से कम विड्थ हम मान के चलते हैं, हाईवे के ऊपर अगर आप ले रहे हैं तो 5 मीटर मानते हैं। सिटी में आ जाएंगे या कोई फ्लाईओवर आ जाएगा, अगर फ्लाईओवर या कोई ब्रिज कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो ब्रिज जब आप बनाएंगे तो उसके ऊपर बहुत सारे पैसे लगते हैं, तो अगर ब्रिज के ऊपर मीडियन इतनी बड़ी ले ली आपने तो ऑब्वियस सी बात है कि फिर उसका खर्चा जो है, एक्सपेंसेस जो है वो भी बढ़ जाएंगे, और मीडियन वाला जो लेंथ है वो यूज भी नहीं हो रहा है। तो या तो ये ऑप्शन है कि इसके लिए एक अलग ब्रिज बनाओ, इसके लिए अलग बनाओ, आने वाले के लिए अलग बना दो, जाने वाले के लिए अलग बना दो, फिर तो बीच में आप कितना भी गैप रख लो, तो या तो वैसे कर लो। अगर ऐसा नहीं कर रहे हैं, एक ही ब्रिज बना रहे हैं और उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उस केस में जो मीडियन है उसकी वैल्यू को रिस्ट्रिक्ट कर दो। कितना रिस्ट्रिक्ट कर दो?
थ्री मीटर तक कर सकते हैं। ब्रिजेस के केस में 1.2 मीटर से 1.5 मीटर, अगर मान लीजिए बहुत ही कम जगह है तो 1.2 से 1.5 मीटर तक आप मीडियन को ले लीजिए, इतना अडॉप्ट कर लीजिए। Transition in median should be one in twenty से लेके वन इन फिफ्टीन का। ट्रांजिशन इन मीडियन का मतलब क्या हो गया कि जब आप रोड के ऊपर जा रहे होते हैं, जो डिवाइडर के अंदर जो कट बोलते हैं ना, तो एकदम से ऐसा नहीं होता है कि ऐसे मीडियन आपको कहीं भी नहीं दिखेंगे, अनलेस एंड अनटिल सिटी के अंदर आप नहीं है, हाईवे के ऊपर बात कर रहा हूं मैं। तो एकदम से ऐसे जाके एंड नहीं होगा मीडियन, आपको इसके अंदर ट्रांजिशन दिखाई देगा, थोड़ा थोड़ा आगे जाके फिर ऐसे ये ट्रांजिशन आएगा, ताकि इधर से व्हीकल आ जाए फिर उसके बाद इस तरफ जा पाए। तो ये ट्रांजिशन इन मीडियम जो प्रोवाइड करते हैं, ये जो ट्रांजिशन आता है दैट इज प्रोवाइडेड किस रेंज के अंदर, वन इन फिफ्टीन, इस स्लोप के साथ आप इस ट्रांजिशन को प्रोवाइड कर देंगे। तो ये मीडियन के बारे में मेन मेन जो चीजें हैं ये हैं। नेक्स्ट आते हैं रोड मार्जिन्स। रोड मार्जिन्स जो हैं, आप बाउंड्रीज बता रहे हैं यहाँ पर, वो मार्जिन्स बता रहे हैं जिनके अंदर सर्टेन एक्टिविटीज की जा सकती हैं या नहीं की जा सकती हैं। की जा सकती हैं की बात करें तो मतलब आप ये रोड की एक्टिविटीज, रोड का कंस्ट्रक्शन कहाँ तक स्ट्रेच कर सकते हैं। की नहीं जा सकती हैं का मतलब कि आसपास आपकी रोड के किनारे पर जो प्रॉपर्टीज हैं उनकी एक्टिविटीज जो है उन्हें भी हमें रिस्ट्रिक्ट करना है। अब आप इमेजिन करके देख लीजिए कि आप कोई हाईवे बन रहा है, आपको पता लग गया कि किसी भी फॉर्म में अगर आपको पता लग रहा है कि हाँ यहाँ से हाईवे निकलने वाला है, तुरंत लोग ज़मीनें खरीद लेंगे वहाँ पर, वहाँ के रेट्स बढ़ जाएंगे। ज़मीन खरीदते ही अगर हाईवे के जस्ट टच होते ही आपने बहुत सारे कंस्ट्रक्शन करके रख दिए, चाहे कमर्शियल चाहे रेजिडेंशियल कुछ भी, तो अब भविष्य में उस सड़क के ऊपर, उस रोड के ऊपर वो डेफिनेटली ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करेंगे। लोग रह रहे हैं तो एकदम से उस हाईवे के ऊपर आ जाएंगे, तो उनकी एक्टिविटीज जो है उनको भी रिस्ट्रिक्ट करना जरूरी होगा कि रोड के पेवमेंट से कह लीजिए या फिर जो आपकी मार्जिन्स हैं एकदम यहां पर आप कंट्रोल लाइंस बता देते हैं कि इन लाइंस के बियॉन्ड जो है कोई बिल्डिंग एक्टिविटी नहीं होगी। ठीक है, तो दोस्तों ये रोड मार्जिन होती हैं। रोड मार्जिन के अंदर अगर एक, एक बार इस डायग्राम के ऊपर नजर मारते हैं, ये आपके पास कैरिज वे, कैरिज वे मतलब वो पोर्शन जिसके ऊपर पेवमेंट बनी हुई है, जिसके ऊपर हमारा व्हीकल जो है वो चलेगा। उसके साथ में आ जाते हैं शोल्डर्स। शोल्डर्स तक की जो विड्थ होती है इसे हम क्या बोलते हैं, फॉर्मेशन विड्थ बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं, फॉर्मेशन विड्थ। तो कैरिज वे प्लस शोल्डर्स दोनों तरफ के, ये आपके पास आ जाता है फॉर्मेशन विड्थ। वो पूरी लैंड या फिर ये कह लीजिए वो पूरी मार्जिन्स एंड टू एंड जो सारी के ऊपर सारी रोड की एक्टिविटीज होंगी, तो वो कहलाता है राइट ऑफ वे कहलाता है। वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है right of way. That is known as right of way. Right of way और land width is the width of land acquired for the road along its alignment. It should be adequate to accommodate all the cross sectional elements of highway. जितने भी हाईवे के क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स हैं, कैरिज वे हो गया, शोल्डर्स हो गया, साइड स्लोप हो गए, ड्रेन्स बनानी है उसके बाद, तो ये सारी जो चीजें हैं ये सब कुछ एक्यूमुलेट हो जाए, सारे एलिमेंट जो हैं इसके अंदर आ जाए यहाँ पर। अब इसके अंदर यहाँ पे आती हैं बिल्डिंग लाइंस, कंट्रोल लाइंस। ये बिल्डिंग लाइन, कंट्रोल लाइन क्या क्या रिप्रेजेंट करती है? कंट्रोल लाइन आपको ये बताती है कि फ्यूचर के अंदर it is a line which represents the nearest limits of future uncontrolled building activity related to a road, कि फ्यूचर के अंदर भी इस लाइन के बियॉन्ड कोई भी यहां पर बिल्डिंग एक्टिविटी जो है वो नहीं होगी। फ्यूचर के रिस्ट्रिक्शंस हम यहां पर लगा रहे हैं। बिल्डिंग लाइन की अगर हम बात करें, कंट्रोल लाइन के बाद नेक्स्ट आता है बिल्डिंग लाइन। बिल्डिंग लाइन ये रिप्रेजेंट करता है कि हमारी जो रोड है उसके इस लाइन के बियॉन्ड कोई बिल्डिंग एक्टिविटी एट ऑल हो नहीं सकती है। जो हमारी कंट्रोल लाइन है ये फ्यूचर एक्टिविटीज के बारे में बता रही है। फ्यूचर अनकंट्रोल्ड कंट्रोल्ड बिल्डिंग एक्टिविटीज जो होंगी वो इस डिस्टेंस के बियॉन्ड नहीं हो सकती। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की अगर हम बात करें तो इस लाइन के बियॉन्ड प्रेजेंट में कोई भी यहाँ पर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग वाली जो लाइन है उसके बियॉन्ड नहीं जाना चाहिए। नेक्स्ट आता है हमारे पास क्रॉस स्लोप या कैम्बर। क्रॉस स्लोप का मेन काम यही होता है कि अगर बारिश आए तो रोड का जो सरफेस है वो कुछ इस प्रकार से कर दिया जाता है। पैराबॉलिक भी हो सकता है या फिर स्ट्रेट कैम्बर जो है वो भी प्रोवाइड कर सकते हैं, स्ट्रेट प्लस पैराबॉलिक भी हो सकता है। तो आपका व्हीकल जो चलता है वो व्हीकल एक्चुअल में थोड़ा सा ऐसे, जो हमें पता भी नहीं लगता है, इतना सा टिल्ट होकर चलता है। कैम्बर प्रोवाइडेड होता है रोड के ऊपर ताकि बारिश आए तो वो क्या हो जाए, वहां से पानी जल्दी से ड्रेन हो जाए, पानी जल्दी से बाहर निकल जाए। तो straight camber bituminous macadam pavement में हो सकता है। पैराबॉलिक कैम्बर जो है वो सीमेंट कंक्रीट पेवमेंट इनके अंदर प्रोवाइड किया जा सकता है, कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। मेन एग्जाम में हमसे चीजें क्या पूछता है, एग्जाम के अंदर हमसे पूछता है कि अगर कंक्रीट या बिटुमिनस आपके पास पेवमेंट का सरफेस है, हैवी रेन हो रही है तो कैम्बर कितना प्रोवाइड करेंगे, कैम्बर या फिर ये कह लीजिए क्रॉस स्लोप कितना प्रोवाइड करेंगे। लाइट रेन अगर हो रही है तो कितना प्रोवाइड करेंगे। ग्रेवल अगर आपके पास है पेवमेंट का सरफेस, ग्रेवल या वाटर बाउंड मैकेडम है तो 3% हैवी रेन के केस में, 2.5% लाइट रेन के केस में। अर्दन की बात करें तो 4-4% ये आ जाता है। नेक्स्ट साइड डिस्टेंस कंसीडरेशंस पे आ जाते हैं।
अब आप बातें कर लीजिए। देखिए मेन चीज़ ये है कि यार मैं ऐसा चाहता हूँ थोड़ा सा टू वे इंटरेक्शन रहे, चीज़ें जो है हम पढ़ रहे हैं तो उसके अंदर आप पार्टिसिपेट कर पाएँ, कुछ पूछा जाता है वो आप बता पाएँ, कुछ एक्चुअल में समझ में नहीं आया। मैं ये चाह रहा हूँ कि हर वो एक बच्चा जो सिंसियरली पढ़ रहा है, जिसे कुछ समझ में नहीं आता है, अगर कोई टॉपिक यहाँ पे चल रहा है तो मैं ये नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट सबको समझ में आ जाता है, जिसे कुछ अगर समझ में नहीं आ रहा है तो वो पूछ पाए, वो इंटरेक्ट कर पाए। लेकिन यहाँ पे कहानियाँ ही और चल रही होती हैं, टॉपिक कुछ और चल रहा होता है, क्वेश्चन जो है वो कुछ और चल रहे होते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ इनसे कुछ ज़्यादा ऐसे डिस्ट्रैक्शन हो जाएगा, डिस्ट्रैक्शन करने के लिए तो बहुत सारे होते हैं और इतना अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया है कि कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है कि कोई चैट में कुछ भी लिखे तो उससे पढ़ाने के ऊपर फर्क नहीं पड़ेगा। बट मेन चीज़ इस चीज़ के ऊपर फर्क पड़ रहा है कि जो इंटरेक्शन है ना वो इम्पैक्ट हो रहा है, है ना। तो वो मैं थोड़ा सा मैं पॉजिटिव बिल्ड करना चाह रहा हूँ कि ऐसा कहीं पे ना हो कि आप इंटरेक्ट ना कर पाएँ, वन वे चीज़ें ना चलें सारी मेरे अकॉर्डिंग, जैसे मेरे को लग रहा है कि हाँ बस ठीक है समझ में आ गया होगा, या फिर कोई आगे से क्रॉस क्वेश्चनिंग नहीं हो रही। तो जो जेन्युइन चीज़ें हैं, जो जेन्युइन बच्चा है वो पूछ नहीं पाता है। ऊपर की जो इधर उधर की बातें हैं वो हम करते रहते हैं, या तो आपस में ही लगे रहते हैं घर घर की बातें करने में, या फिर अननेसेसरी टॉपिक्स जो शुरू में कितनी बार डिस्कस किया जा चुका, कौन से सब्जेक्ट हो चुके हैं, कौन से सब्जेक्ट होंगे, क्या स्केड्यूल रहेगा, फिर हर एक एक पर्सन को इंडिविजुअली वो सब जानना है। तो ये सब क्यों करते हैं आप? जो ऑब्वियस चीज़ें होती है वो क्यों कर रहे हैं? ऐसा मत किया करें ना। आपके इंटेंशन कुछ गलत नहीं है, आपके इंटेंशन सही है, आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ पूछ रहे हैं या कुछ ऐसा है, लेकिन उस चीज़ का प्रॉपर वे है। हर चीज़ के आंसर सभी क्लासेस के अंदर दिए जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एकदम से आएंगे क्लास के अंदर, एक चीज़ कॉपी कर रखी है उन्होंने, चार बार पेस्ट करेंगे, फिर उसके बाद छोड़ के फिर चले जाएंगे। नेक्स्ट डे फिर से क्लास दिख जाएगी लाइव, फिर से वही चीज़ पूछेंगे, जबकि जो पहली बार वो पूछ रहे हैं उसका आंसर तभी दे दिया जाएगा, उसके अंदर बता दिया जाता है कि हाँ क्या हो रहा है, लेकिन सुनने का पेशेंस भी नहीं है ना तब तक का। तो ऐसे मत किया करो यार। तो दो गुस्सा उस्सा कोई बात का नहीं है दोस्त। देखो गुस्सा जहां पर ज़रूरी होता है वहीं पे ही कर, करते हैं हम, ऐसा कुछ नहीं है कि गुस्सा कहीं भी आएगा। मेन चीज़ ये है यार कि अगर आप और हम साथ मिलके ही चलना है, अगर ऐसा कुछ है कि हाँ मैं अकेला कुछ कर सकता हूँ वो भी फिजिबल नहीं है, आप अकेले अगर चल सकते हैं, टाइम अगर आपके पास है तो डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन कम टाइम में करना है, कहीं ना कहीं मैं नहीं तो किसी और कुछ कुछ ना कुछ थोड़ी हेल्प की तो ज़रूरत पड़ जाएगी दोस्त। और उस प्रोसेस के अंदर पॉजिटिवली चलेंगे तो सबको साथ मिलके चलना होगा। वन वे का अगर करना है तो फिर वो मैं समझता नहीं हूँ कि वो सही तरीका है। हाँ मैं तो ध्यान नहीं दूंगा दोस्त, मैं मेरे एंड पे कह ही नहीं रहा, मैं तो आपकी ही बात कर रहा हूँ जो एक्चुअल में जो कोई जेन्युइन इंसान पढ़ रहा है उसको कुछ समझ नहीं आया, उसको कुछ पूछना है, तो फिर वो चीज़ दब जाती है, वो चीज़ जो है वो सामने नहीं आ पाती है।
ठीक है, हाँ नेक्स्ट तो फिर यही होगा, अगर फिर चीज़ें थोड़ी सी अनकंट्रोल्ड चलेंगी, अगर नहीं होगा तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर तो मैं अपने फ्लो में आराम से चल सकता हूँ, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट मैं जो इंटरेक्शन वाला पार्ट है वो थोड़ा सा बढ़ाना चाह रहा हूँ। फ्री शिक्षा मिल रही है, ये भी सही बात है, कई बार होता है, हो जाता है ऐसा, थोड़ी इंटेंशन होती है कि जो चीज़ फ्री में मिलती है उसकी वैल्यू नहीं होती है, बाकी जिसे है नहीं उससे भी ठीक है, कभी ना कभी रियलाइज हो जाएगा। एनीवेज, और बताओ कैसा चल रहा है? थोड़ी घर घर की बातें करते हैं फिर पढ़ेंगे। How we provide camber, camber कैसे प्रोवाइड करेंगे? कैम्बर में सेंट्रल पोर्शन जो रोड का है वो हम लिफ्ट कर देंगे, उसके ऊपर जो है कितने बजे तक चलेगा ये session? देखो ऐसा मत करो, पढ़ाई पे ध्यान दे लो, तीन महीने साढ़े तीन महीने ही है। मैं आपको कभी भी नहीं बोलता हूँ मैं कि अननेसेसरी सेक्रीफाइसेस करो, मैं कभी भी आपको ये नहीं बोलता हूँ कि हाँ सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई ही सब कुछ है, सिर्फ और सिर्फ ये एग्ज़ाम ही सब कुछ है। ये एग्ज़ाम आपके करियर पाथ में, आपकी जर्नी में, आपके फ्यूचर में बस एक कदम है, एक स्टेप है। ये एग्ज़ाम आपका जो वो एंटायर करियर प्रोसेस है उसको एज सच इम्पैक्ट नहीं कर सकता। हाँ पॉजिटिवली कर सकता है, नेगेटिवली नहीं कर सकता। अगर आप थोड़ा सा जो ब्रॉड माइंडसेट अगर आप लेकर चलते हैं तो थोड़ा सा विजन ब्रॉड रखिए, थोड़ा सा चीज़ों को सिंसियरली लीजिए। एक अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। 2018 में रेलवे की जो वैकेंसी आई थी उनके बाद अब ऐसा अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी नेक्स्ट वाली, तो क्यों मिस करना है हमें इसे? क्यों आप किसी और को मौका देना चाहते हैं इस चीज़ का कि हाँ एक चांस आया था और उसके ऊपर आप कर नहीं पाए तो वो आपको सुना रहा है, कुछ बोल रहा है, दो बातें उसमें। चलो अब पढ़ते हैं, ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा और Sight distance की बात करते हैं। बहुत हो गई ज्ञान की बातें, घर घर की बातें। Sight distance consideration, sight distance consideration के अंदर क्या है, साइट देख रहे हैं आप, देखने के अंदर जो जो कंसीडरेशन करने हैं, जो जो geometric design फीचर्स हैं जिनकी बात कर रहे हैं वो यहाँ पे देखेंगे हम। तो Sight distance consideration के अंदर क्या क्या चीजें आ सकती है, आपको रास्ते में कोई ऑब्स्ट्रक्शन दिखा तो रोकना है, ब्रेक अप्लाई करने हैं, ये कंसीडरेशन आ जाएगी। ओवरटेक करना है तो डिस्टेंस जो है वो आपके पास विजिबल होना चाहिए। अगर आप इंटरसेक्शन के ऊपर जा रहे हैं तब आपके पास विजिबल होना चाहिए, ठीक है।
चलो ठीक है, एक काम करते हैं, कल से कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, everything is at positive note, कल से कंटिन्यू करते हैं। पर ये चीज़ें ना आप मत करिएगा अब से, जो भी दोस्त है ना, जो भी आप चाहे मजाक करते हैं कुछ भी करते हैं, मजाक वजाक के लिए बहुत टाइम है अपने पास ज़िंदगी में, और अभी टाइम है सीरियसली पढ़ाई करने का, तो थोड़ा सा फोकस करिएगा, थोड़ा सा इस चीज़ को रियलाइज़ करिएगा कि हमें मिलकर चलना है। अगर हम सबको मिलकर चलना है तो मिलकर एक एनवायरनमेंट भी ऐसा रखना होगा हमें जो कि कंस्ट्रक्टिव हो, जिससे आगे ग्रोथ हो हमारी, जिससे हम हैम्पर ना हो। जो काम हम यूजुअली कर रहे हैं, यूजुअली हर हमें पता नहीं होती है ये चीज़ें, हम अगर अपने दोस्तों से बातें करते हैं, दोस्तों से मिलते हैं, घूमने जाते हैं, गप्पे लड़ा रहे हैं, उनसे सारी चीज़ें कर रहे हैं, वो भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है लाइफ में, लेकिन जो बातें आप कर रहे हैं उनका लेवल क्या है, जो चीज़ें डिस्कस आप कर रहे हैं वो आपको फ्यूचर में कहाँ लेके जाएंगी, ये चीज़ें देखना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसी एस्पेक्ट से यहाँ पे अगर आप सब मिल रहे हैं तो आप सब वर्चुअली कनेक्टेड हैं, आप में से बहुत सारे दोस्त बन जाते हैं, ठीक है, मैं देखता हूँ ग्रुप्स के अंदर काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है, अच्छे दोस्त बन जाते हैं आप में से। तो आप यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म को यूज़ अगर कर रहे हैं तो इस प्लेटफॉर्म को कंस्ट्रक्टिवली यूज़ करिए, रादर देन कि हाँ कुछ भी इधर उधर की बातें हो रही है, कुछ भी इधर उधर मजाक वजाक। एक हेल्दी एनवायरनमेंट हर चीज़ में ही बनाया जा सकता है, हर हर वे में रखा जा सकता है। खुशी वाला जो माहौल है वो तो बना के रखना ही ऑब्वियसली। एंड टचवुड आप सब बहुत एकदम काबिल हैं हर आस्पेक्ट के अंदर, चाहे वो आपका ह्यूमर हो उसके वे में, चाहे आपकी जो पढ़ाई लिखाई है, जो मेहनत है। बस ये होता है कि कभी कभी हम डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, तो अपने डिस्ट्रैक्शंस जो हैं उनको आप हटाइए और एकदम फोकस्ड होकर चलना है। लिमिटेड टाइम है हमारे पास, लिमिटेड टाइम के अंदर हमें अच्छा करना है, ठीक है। So thank you so much, कल के session में मिलते हैं। और हाँ, किसी को पर्सनली कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, दिल पे मत लीजिएगा, तो आराम से आप अपनी पढ़ाई पर फोकस करिएगा। नेक्स्ट session से प्लीज़ इंश्योर कि हम जो काम की चीज़ें हैं वो मजाक करना है, सब करना है, सब चल जाएगा, लेकिन everything should be in the limits. और इससे ऐसा ना हो कि यहाँ किसी और का जो एक्चुअल में किसी का जेन्युइन कोई कमेंट है या जेन्युइनली कोई चीज़ पूछना चाह रहा है, वो चीज़ उसी के अंदर दबी रह जाए या वो ना कर पाए, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट session में। अगर आपने इस session को लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। session खत्म होने के बाद आप कमेंट करके भी हमें इसके बारे में बता सकते हैं। Thank you so much, मेरा नाम है संदीप, मिलते हैं अगले session में।